Hello students, welcome to Kalyani IAS Academy. As you know, हमारी एथिक्स की सीरीज़ चल रही है एंड इस सीरीज़ में अभी हम यूनिट वन को कंटिन्यू कर रहे हैं। हमारा जो लास्ट सेशन था उसमें हमने चार्वक कंप्लीट कर लिया था एंड इन टुडेज सेशन हम कंप्लीट करेंगे आचार्य शंकर को। If I talk about Acharya Shankar, that is Shankaracharya. So he is one of the most prominent and outstanding teachers that time could ever produce. Sir, ऐसा क्यों कह रहे हैं आप? So I am saying this because अगर मैं इनके टाइम पीरियड की बात करूं तो इनके टाइम पीरियड में जो हमारा हिंदुइज्म का कल्चर है उसमें रिचुअल्स जो हैं यानी यज्ञ वगैरह बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे, जिसके कारण हमारी जो सोसाइटी है वो क्या हो गई थी, बहुत ज़्यादा डिवाइड हो गई थी। तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने अपनी फिलॉसफी और टीचिंग से हमारी उस डिवाइडेड सोसाइटी को वापस रीयूनाइट करने का जो टफ टास्क है वो कंप्लीट करा। सो, इसीलिए इनकी जो फिलॉसफी है और टीचिंग्स है वो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब अगर मैं बात करूँ इनकी फिलॉसफी और टीचिंग्स की, indian philosophy में वो कहाँ स्टैंड करती है, तो इसको भी आप काफ़ी क्लियरली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। As I have told you in previous session, Indian philosophy जो है ये नाइन स्कूल्स में डिवाइड होती है, जिनमें से एक है आस्तिक और दूसरे हैं नास्तिक। नास्तिक में हम चार्वक को कंप्लीट कर चुके हैं और उनके अलावा हमारे अपकमिंग सेशंस में हम बुद्ध और जैन को भी क्लियर करेंगे। अब आस्तिक की अगर मैं बात करूं तो इसमें सिक्स स्कूल्स आते हैं, जो है सांख्य, न्याय, वैशेषिक, पूर्व मीमांसा, योग और उत्तर मीमांसा, जिसे हम वेदांत भी कहते हैं। अब ये जो वेदांत है it is given in our syllabus, हमें इसको अंडरस्टैंड करना है, पर कंप्लीटली नहीं। वेदांत में से भी हमें सिर्फ और सिर्फ क्या क्लियर करना है, अद्वैत वेदांत क्लियर करना है, because this is the philosophy given और I must say propounded by Shankaracharya. अब now you must be thinking sir what is Vedanta? तो देखिए, if I talk about Vedanta, तो जो छह ऑर्थोडॉक्स स्कूल्स हैं उनमें से सबसे पॉपुलर अगर कोई है तो वो है वेदांत। और हमारी जो indian philosophy है इसका भी ये क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि ये क्या है, ये हमारे इंडिया का जो स्पिरिचुअल कल्चर है उसका फाउंडेशन है। But still sir please tell us कि वेदांत क्या है, what is वेदांत? तो देखिए, इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, if I talk about our Vedas, I guess आप सब जानते होंगे हमारे यहाँ चार वेदास हैं, that is Rigveda, Yajurveda, Samaveda and Atharvaveda. तो ये चार वेदास क्या होते हैं, तीन पार्ट्स में गिवन है।
Try to listen carefully. Vedas के अगर हम मैं पार्ट्स की बात करूं तो इसमें फर्स्ट पार्ट में आती है संहिता, सेकंड पार्ट में आते हैं ब्राह्मण, और थर्ड पार्ट है जिसको हम अरण्यक या उपनिषद कहते हैं। सो टेल मी, ये उपनिषद जो है ये वेदों में कहाँ आ रहा है? डेफिनेटली ये वेदों में लास्ट में आ रहा है। इसीलिए जो वेदांत है इसका मतलब क्या होता है? It literally means the end of the Vedas. अब जैसा कि आप समझ रहे हैं, वेदांत जो है इसी को हम उपनिषद भी कहते हैं। But let me tell you, Vedanta जो है it doesn't mean only the Upanishads. इसमें एक और भी क्या आता है, भगवत गीता आती है, ब्रह्मसूत्र आते हैं, और इसके अलावा डिफरेंट कमेंट्रीज जो लिखी गई हैं मोस्ट प्रोबेबली ब्रह्मसूत्र पे, वो भी आती हैं। सर आप जो है इतना डिटेल क्यों एक्सप्लेन कर रहे हैं? सो फ्रेंड्स, मैं आपको ये चीज़ें इतनी डिटेल इसलिए एक्सप्लेन कर रहा हूँ ताकि आप जो है आगे की स्लाइड्स को समझ पाए, that is six schools of Vedanta को समझ पाए। सो, जैसा कि मैंने आपको अभी तक क्लियर करा, जो वेदांत है उसमें उपनिषद्स के अलावा भगवत गीता और ब्रह्मसूत्र भी आते हैं। Now you must be thinking what is Brahmasutra. So let me make you clear, जो वेद थे उनके बाद क्या हुआ, जो उपनिषद्स जो आए, तो उपनिषद्स में क्या हुआ, उपनिषद्स में काफ़ी टाइम जो है लगा और काफ़ी सारे सेंट्स ने इन्हें मिलकर बनाया। बिकॉज ऑफ दिस रीज़न इनकी जो थिंकिंग है, इनमें जो मैटर रिटर्न है, उस पे ऊपरी लेवल पे क्या हुआ, डिफरेंसेस फील हुए, जबकि इंटरनल लेवल पे इन सब का व्यू क्या था, सेम था। सो, इसी को क्लियर करने के लिए क्या करा गया, एक और टेक्स्ट लिखा गया जिसे Vedanta Philosophy का ओरिजिनल टेक्स्ट कहा भी जाता है आज की तारीख में, दैट इज ब्रह्मसूत्र। अब ये ब्रह्मसूत्र के साथ भी एक प्रॉब्लम थी। द प्रॉब्लम वॉज कि ये जो है बहुत ही समराइज लैंग्वेज में लिखा था, मतलब बहुत ही शॉर्ट में दिया हुआ था। इसके कारण जो इसके मीनिंग है उसको लेकर भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस हुए। तो इस ब्रह्मसूत्र पे क्या करी गई, बाद में कई सारी कमेंट्रीज जो है लिखी गई और इसके साथ ही क्या कंप्लीट हुआ, वेदांत जो है कंप्लीट हुआ। Now still you must be thinking sir इतना डिटेल आप क्यों बता रहे हैं, because I guess you all must have been knowing कि जो वेदांत है उसके क्या होते हैं, छह स्कूल्स होते हैं। सो एक्चुअली ये क्या है, ये एक्चुअली जो ब्रह्मसूत्र है उसकी कमेंट्रीज है। और ये जो छह स्कूल्स हैं जिन्हें Shankaracharya, रामानुज, माधवाचार्य, वल्लभाचार्य, निम्बार्क आचार्य और चैतन्य ने लिखा है, ये सारे स्कूल्स में से हमारे सिलेबस में क्या है, तो हमारे सिलेबस में है अद्वैत। अब इनके ये इंग्लिश नेम्स है और हिंदी नेम्स है, जिनमें से हिंदी नेम जो है वो I guess ज़्यादा पॉपुलर है, दैट इज अद्वैत, विशिष्ट अद्वैत, द्वैत, शुद्ध अद्वैत, द्वैताद्वैत और अचिंत भेदाभेद। ठीक है, अब ये जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया इसी का मैटर यहाँ पे डिटेल में थोड़ा रिटर्न है। अब अद्वैत के अलावा जो बाकी के हैं विशिष्ट अद्वैत वगैरह वो भी क्या होते हैं यहाँ पर रिटर्न है, बट इतना आप घबराइए मत पढ़ के, because this all is not in our syllabus. ये बस मैं आपकी एक रूपरेखा जो है फॉर्म कर रहा हूँ ताकि आपको ये चीज़ें समझने में दिक्कत ना आए। I guess Advaita philosophy जो है इसका हमारी indian philosophy में क्या पोजीशन है आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Now let us understand who was Shankaracharya. As I have explained you in this session previously, Shankaracharya is considered one of the most prominent and outstanding teachers that time could ever produce. Because इनका जो टाइम पीरियड था, as I have told you, उसमें सेक्रीफाइस, रिचुअल्स या फिर वर्शिप या फिर यज्ञ वगैरह बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे। बिकॉज ऑफ दैट जो हिंदुइज्म है उसका जो रियल मीनिंग है वो क्या हो रहा था, खोता जा रहा था। और इसी के ही कारण जो बुद्धिज्म है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी जो है गेन करने लग गया था। So at that point of time इन्होंने अपनी जो फिलोसफी और टीचिंग्स है उससे क्या करा, तो हिंदुइज्म को रिवाइव करा। If I talk about his life, so Shankaracharya lived for just 32 years, but इस शॉर्ट लाइफ में भी इन्होंने अपनी आने वाली जनरेशन्स के माइंड में क्या करा, एक इंडेलिबल इम्पैक्ट जो है क्रिएट करा। इसके अलावा इन्होंने जो है रिमार्केबल स्कॉलरशिप जो है शो करी थी by mastering the 4 Vedas at just the age of 8। या आप सही सुन रहे हैं, सिर्फ 8 इयर्स की एज में इन्होंने चारों वेदास को क्या करा था, मास्टर कर लिया था, जिसके लिए एक लाइफ भी क्या हो जाती है, समझने में कम पड़ जाती है। इन्होंने जो है इंडिया की पूरी लेंथ और ब्रेड्थ को क्या करा था, ट्रैवल करा था और उसके ज़रिए इन्होंने स्प्रेड करा था अपनी फिलोसॉफिकल टीचिंग अद्वैत वेदांत को, जिसको हमें आज के सेशन में समझना है। अब जब ये ट्रैवल करते थे सो उस समय क्या होता था, इनको कई सारे लोग मिलते थे, सेजेस सेंट्स मिलते थे, जिनके व्यूज इनसे क्या होते थे, डिफरेंट होते थे। जो द्वैताद्वैत या फिर द्वैत में क्या करते थे, बिलीव करते थे, डुअलिटी में बिलीव करते थे। सो उनको क्या होता था, उनको ये चैलेंज करते थे और जो चैलेंज होता था उसमें इनके बीच में क्या होती थी, इनके बीच में डिबेट होती थी, जिसे हम शास्त्रार्थ भी कह सकते हैं। तो इनकी डिबेट्स में सबसे फेमस डिबेट थी इनकी मंडन मिश्र के साथ और इसके अलावा उनकी वाइफ भारती के साथ। अब इस डिबेट्स में क्या होता था, सो ट्राई टू अंडरस्टैंड। ये कहते थे कि if I lose in this battle और इन दिस डिबेट तो मैं संन्यास क्या करूंगा, छोड़ दूंगा। एंड इनके अपोनेंट्स कहते थे if I lose in this battle तो मैं संन्यास जो है ले लूंगा। ठीक है, अदर देन दिस इनकी लाइफ की कुछ बेसिक डिटेल्स आपके सामने है, लाइक इनकी date of birth, place of birth, date of death, place of death, father's name, mother's name, ये किसके डिवोटी थे, इनके टीचर, इनके डिसाइपल्स यानी इनके शिष्य और इनकी फिलोसफी का नाम। ये बेसिक डिटेल्स आपको पता होनी चाहिए बिकॉज टू लाइनर में आपसे इनमें से कुछ क्वेश्चन करा जा सकता है। बट इनकी अगर मैं फिलोसफी की बात करूं तो Advaita, you must be thinking sir ये क्या होता है। तो देखिए, यूं तो हमें इस सेशन में इसको डिटेल में समझना है, बट एक शॉर्ट एक्सप्लेनेशन अगर मैं आपको दूं तो ये कहते हैं कि जो अनचेंजिंग एंटिटी है यानी जो ब्रह्म है वही अलोन क्या है, रियल है। सर अनचेंजिंग एंटिटी ब्रह्म, सो ब्रह्म को आप अभी के लिए मान लीजिए क्या, गॉड, ताकि आपको समझने में, अंडरस्टैंडिंग में प्रॉब्लम ना हो। अब unchanging entity, so answer me, जो गॉड है क्या उनका बर्थ हुआ होगा? Definitely not. क्या उनकी डेथ होगी? Definitely not. क्या उनकी एज बढ़ती है? Definitely not. तो इन सब कारणों से, इन सब रीजन से वो क्या है, अनचेंजिंग एंटिटी है, जो अलोन क्या है, रियल है। While changing entities like you and me, हमारा क्या नहीं है, हमारा कोई एब्सोल्यूट एग्जिस्टेंस नहीं है। एंड ये वर्ल्ड, ये वर्ल्ड जिसमें हम लिव कर रहे हैं, जिसमें हम एयर ले रहे हैं, ब्रीथ कर रहे हैं, ये क्या है, ये सिर्फ और सिर्फ एक माया और इल्यूजन है। और सिर्फ और सिर्फ सेल्स जो है, सेल्फ यानी कि आत्मन जो है, वही क्या है, रियल है। आपकी आत्मा ही क्या है, रियल है। जो पर्सन ये रियलाइज कर लेता है वो क्या अटेन कर लेगा, वो मोक्ष अटेन कर लेगा, उसकी सोल जो है लिबरेट हो जाएगी। इस तरह से ये डॉक्ट्राइन कहती है कि जो आत्मन है और जो ब्रह्म है, इन दोनों के बीच में कोई डिफरेंस नहीं है और इंडिविजुअल सोल जो है ये ब्रह्म से डिफरेंट नहीं है। अब आप कहोगे sir it is very tough to understand what you are trying to explain. तो आज के पूरे सेशन में हम इसी चीज़ को डिटेल में समझने वाले हैं, तो स्टिक विद मी। अब इसीलिए इनका जो अद्वैत है उसका मतलब क्या होता है, नॉन डुअलिटी। हिंदी में अगर मैं आपको कहूँ, दो या दो से अधिक सत्ता को क्या करना होगा, स्वी-, अस्वीकार करना होगा। नॉन डुअल मतलब दो नहीं है। So you must be thinking दो नहीं तो एक है, तो नहीं, ऐसा नहीं है। दो या दो से अधिक को क्या कर रहे हैं, अस्वीकार कर रहे हैं। इसी बात को आज के सेशन में हम डिटेल में समझने वाले हैं। इसीलिए सिग्निफाई करता है किसको, वननेस को और एब्सोल्यूटनेस को। अब इनके अगर हम वर्क्स की बात करें तो इन्होंने कई सारी क्या करी हैं, कमेंट्रीज जो है रिटर्न करी हैं हमारे वैदिक कैनन्स पर, जैसे हमारे उपनिषद्स पर, इसके अलावा ब्रह्मसूत्र पर और भगवत गीता पर। इनके मेजर वर्क्स की अगर मैं बात करूं तो वो है ब्रह्मसूत्र भाष्य, यानी ब्रह्मसूत्र पर एक कमेंट्री। इसके अलावा इनके रिलीजन हाइम्स जो है वो कंटेंट है किसमें, इनके वर्क्स में, जैसे दक्षिणामूर्ति स्रोत, आनंद लहरी और सौंदर्य लहरी। इसके अलावा इनके अदर इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं जैसे कि आत्मबोध, तत्वबोध, दशश्लोकी, उपदेश सहस्री और अपरोक्षानुभूति। ये भी आपसे वन लाइनर के तौर पे क्वेश्चन करे जा सकते हैं। इसके अलावा इन्होंने जो है चार पीठ्स जो है, मोनास्ट्रीज जो है, यानी कि मठ जो है इस्टेब्लिश किए थे in four corners of India, जिनसे ये अपनी स्पिरिचुअल टीचिंग्स को क्या करते हैं, अपहोल्ड करते हैं। I guess इनके नाम तो आपको पता होंगे, शारदा पीठ, कलिका पीठ, ज्योति पीठ, गोवर्धन पीठ। If I discuss something about them तो देखिए ये हिस्ट्री का पार्ट हो जाता है, तो इसलिए डिटेल में इनके बारे में हम डिस्कशन यहाँ नहीं करेंगे, but still you must know about them, क्योंकि ये इंडिया के क्या है, ये हमारे सबसे इंपॉर्टेंट जो है पिलग्रिम डेस्टिनेशंस है। बट यहाँ पर हम इनकी फिलोसॉफिकल टीचिंग्स के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो इनकी जो टीचिंग्स है उसको आप एक हाफ अ वर्स में क्या कर सकते हो, समड अप कर सकते हो। That is ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या जीवो ब्रह्मेव ना परा। I guess मैंने आपको अभी ये क्लियर करा है, ब्रह्म ही सत्य है, ब्रह्म अलोन क्या है, रियल है, जगत क्या है, मिथ्या है, वर्ल्ड क्या है, अनरियल है, जीवो ब्रह्मेव ना परा, द जीव और the individual soul it is non different from Brahma, ये ब्रह्म से ज्यादा डिफरेंट नहीं है, ठीक है। Now after this orders of reality, sir क्या एक्सप्लेन करना चाह रहे हैं आप? तो डेफिनेटली मैं एक अंडरस्टैंड कर रहा हूं कि आपको ये ब्रह्म अलोन is real वाली बात जो है डाइजेस्ट नहीं हो रही है। तो इसको समझने के लिए हमें ऑर्डर्स ऑफ रियलिटी यानी कि ट्राई टू लिसन केयरफुली, सत्ता के स्तर को समझना होगा। So according to Shankar there are three kinds of reality, there are three orders of reality, तीन सत्ता के स्तर होते हैं। अब ये नेम्स आपको थोड़े डिफिकल्ट लग रहे होंगे, प्रातिभासिक सत्ता, व्यावहारिक सत्ता, परमार्थिक सत्ता। What are these? सो इनको मैं एग्जाम्पल से क्लियर करता हूं। Let me ask you a question, do you see dreams? क्या आप सपने देखते हो? Definitely yes. Now tell me, are they real? क्या सपने सच होते हैं? Definitely you must say sir हमें सपने जो है जब तक हम देख रहे हैं, टिल वी आर स्लीपिंग, हमें वो रियल लगते हैं, बट जैसे ही the moment we wake up हमें वो क्या लगने लग जाते हैं, अनरियल लगने लग जाते हैं। तो ये जो ड्रीम्स हैं जो आपको एक शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए क्या लगते हैं, रियल लगते हैं, यही क्या है, प्रतिभासिक सत्ता है। सत्ता का मतलब होता है सत्य, तो ये एक शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए आपके लिए क्या है, ट्रुथ है। यहाँ देखिए प्रतिभासिक, यहाँ पर शब्द जो है आपको दिखेगा क्या, आभास, तो आपको क्या हो रहा है, आभास हो रहा है। इसी को मैं और क्लियर करता हूं।
सपोज आप एक डार्क रूम में हैं जिसमें हल्की हल्की लाइट आ रही है और वहां पे एक रोप रखी है जिसका एक सिरा यूं उठा हुआ है। सो, आपको जो है क्या इल्यूजन हो सकता है? Definitely you can do a mistake of understanding a rope ऐसा स्नेक। आप जो है ऐसे में डार्क रूम में रोप को क्या समझ सकते हो? स्नेक समझ सकते हो। तो ये इल्यूजन्स, हेलुसिनेशंस, ये भी क्या रहते हैं? शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए रहते हैं, जब तक ब्राइटनेस नहीं आ जाती, जब तक डार्कनेस जो है खत्म नहीं हो जाती। तो ये सब क्या है? ये सब प्रतिभासिक सत्ता है। Now you must be thinking, sir आप समझाना क्या चाह रहे हैं? तो देखिए, हमें जो है इस सेशन में बार बार दो टर्म्स एनकाउंटर करना है, that is व्यवहारिक सत्ता एंड परमार्थिक सत्ता। तो उसके लिए हमें ये प्रतिभासिक सत्ता समझनी पड़ेगी। व्यवहारिक सत्ता, the moment you wake up, उसके बाद जो है आप कहाँ आ जाते हो? डेफिनेटली आप इस रियल वर्ल्ड में आ जाते हो। रियल वर्ल्ड जहां पर हम जो है डिफरेंट थिंग्स एक्सपीरियंस करते हैं, like walls of the room, पंखा, या फिर हमारी जो सराउंडिंग्स है वो सब। तो ये रियल वर्ल्ड जिसको हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं, यानी कि ये क्या है? ये प्रैक्टिकल रियलिटी है जो हम सबके द्वारा क्या की जा रही है, सेम टाइम पे एक्सपीरियंस की जा रही है। और जो प्रतिभासिक सत्ता थी वो क्या हो रही थी? प्राइवेटली एक्सपीरियंस जो है कर की जा रही थी। अब जैसे ही आप इस प्रैक्टिकल वर्ल्ड में आ जाते हैं, वैसे ही आप क्या कहते हैं कि ये प्रतिभासिक सत्ता क्या है, ये ट्रुथ नहीं है, ये जो है अनरियल है, और व्यवहारिक सत्ता ही क्या है, रियल है। अब Shankaracharya was of the view कि जो व्यवहारिक सत्ता है वो भी रियल नहीं है। जिस तरीके से जब हम ड्रीम में होते हैं तो हमें प्रतिभासिक सत्ता जो है वो ट्रुथ लगती है, रियलिटी लगती है, उसी तरह से चूंकि हमें ब्रह्म का नॉलेज नहीं है, हमें मेटाफिजिकल, अल्टीमेट मेटाफिजिकल रियलिटी का नॉलेज नहीं है, तो हमें क्या लगता है कि ये व्यवहारिक सत्ता क्या है, रियल है। बस as we have understood real क्या है, तो जो ब्रह्म अलोन क्या है वही रियल है, ब्रह्म के अलावा कुछ भी जो है रियल नहीं है। ठीक है, तो परमार्थिक सत्ता क्या है, यही जो है रियल है। परम यानी यहां पर हम बात कर रहे हैं ब्रह्म की। ठीक है, I guess अब आपको मेरी बात जो है थोड़ी क्लियर कर रही होगी। इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम ट्रांसेंडेंटल जो रियलिटी जो है कहते हैं। और ये दोनों टर्म्स एज I said आप बार बार एनकाउंटर करने वाले हैं। धीरे धीरे इस सेशन में आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा what I am trying to say, and try to listen this session carefully, because जो अदर स्टूडेंट्स अंडरस्टैंड नहीं कर पाएंगे उन्हीं चीज़ों में आप क्या कर सकते हैं, स्कोर कर सकते हैं।
अब एज we know, जब हम किसी की भी फिलॉसफी की बात करते हैं तो वहाँ पे तीन चीज़ें होती हैं। फर्स्ट एपिस्टेमोलॉजी, जहाँ पर हम वैलिड मीन्स ऑफ नॉलेज यानी प्रमाण की बात करते हैं। सेकंड मेटाफिजिक्स, जहाँ पर हम हायर ओरिजिन की यानी गॉड, सोल, इस तरह की बातें जो है करते हैं। एंड थर्ड एथिक्स, जिसमें हम लिबरेशन की या फिर मैं कहूँ अल्टीमेट एम ऑफ लाइफ की बात करते हैं। क्योंकि लिबरेशन मैं इसलिए कह रहा हूँ बिकॉज एक्सेप्ट जो हमने लास्ट सेशन में पढ़ा चार वर्क, उनके अलावा सब जो है अल्टीमेट एम ऑफ लाइफ किसको मानते हैं, लिबरेशन को ही मानते हैं। So valid means of knowledge की अगर मैं बात करूं, प्रमाण की अगर मैं बात करूं, तो हमने लास्ट सेशन में समझा था कि वो कितने होते हैं, चार होते हैं। But according to Advaita valid means of knowledge कितने हैं, सिक्स है। हमने लास्ट सेशन में समझा था परसेप्शन, टेस्टिमनी, कंपैरिजन और इन्फ्रेंस को। अब ट्राई टू अंडरस्टैंड, जैसे आप ये सेशन देख रहे हो तो मुझे बताइए आपको जो है नॉलेज मिल रहा है हाँ या ना, तो इसका प्रमाण क्या है, या शुद्ध हिंदी में कहूँ इसका सबूत क्या है। डेफिनेटली आप कहेंगे सर हम अपनी आईज से इसको देख रहे हैं तो परसेप्शन, और हम आपके शब्द देख रहे हैं और आपको एक ऑथेंटिक रिसोर्स मान रहे हैं तो टेस्टिमनी। उसी तरह से हम यहाँ पर बात कर रहे हैं किसकी, ब्रह्म की। तो प्रमाण क्या होता है, जो हमें नॉलेज देता है किसी ऐसी एंटिटी का जो हमारे लिए अननोन है या फिर जिसको अविद्या ने क्या करा है, हाइड कर लिया है। अविद्या, इस टर्म को हम इस सेशन में भी समझेंगे और अपने अगले सेशन में हम बुद्ध के साथ भी इसको क्लियर करेंगे। तो अब प्रमाण जो है वो क्या होगा, मतलब प्रमाण किसकी बात कर रहा हूं मैं, ब्रह्म के लिए प्रमाण क्या होगा। सो टेल मी, क्या आप ब्रह्म को देख सकते हो, फील कर सकते हो, प्रत्यक्ष कर सकते हो ब्रह्म का? डेफिनेटली नॉट. तो आप जो है क्या ब्रह्म का अनुमान लगा सकते हो? डेफिनेटली नॉट. क्या आप उनके कंपेयर कर सकते हो? तो उनके जैसा तो कोई है ही नहीं। So how can you compare. तो ये जो अदर सोर्सेस है प्रमाण के, ये सब क्या हो जाते हैं, ये ब्रह्म को रिवील करने में सक्षम नहीं रह जाते हैं। बिकॉज ब्रह्म क्या नहीं है, वो एक ऑब्जेक्ट जो है नहीं है, ऑब्जेक्ट ऑफ नॉलेज जो है नहीं है। इसीलिए इन सारे प्रमाणों में से सिर्फ किसको ही मेन प्रमाण माना जाता है, दैट इज शब्दा। शब्दा को ही क्या करा जाता है, ऐसा प्रमाण माना जाता है जो ब्रह्म के नॉलेज को क्या कर सकता है, डिस्क्लोज कर सकता है। क्योंकि बाकी सारे प्रमाण किससे डील करते हैं, मटेरियल वर्ल्ड से जो है डील करते हैं। But let me tell you, epistemology जो है Shankara Philosophy का एग्जाम में आना थोड़ा मुश्किल है, but still I am explaining this to you ताकि जब आप बुक्स पढ़ो तो आपको चीजें कंफ्यूज ना हो। फॉर एग्जाम्पल, जो अद्वैत के अकॉर्डिंग सिक्स प्रमाण के टाइप्स हैं, उनमें से अगर मैं बात करूं तो हमने प्रीवियस सेशन में सिर्फ चार को ही समझा था।
हमने किनको नहीं समझा था? तो हमने पोस्टुलेशन को और नॉन एप्रहेंशन यानी कि अनुपलब्धि को नहीं समझा था। हमने इसलिए नहीं समझा था बिकॉज इनसे भी क्वेश्चन आना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। Now you must be thinking sir अगर क्वेश्चन आना मुश्किल है सो आपने ये नोट्स में दिया क्यों है? So I have mention these things in notes ताकि आप जब बुक्स पढ़े, क्योंकि बुक्स में फिलोसॉफिकल टीचिंग्स में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, तो आपको ये क्लियर रहे कि आपको क्या पढ़ना है और क्या आपको नहीं पढ़ना है। I guess epistemology of Shankar's philosophy भी आपको क्लियर हो गई होगी। Now let us understand metaphysics of Shankar's philosophy. अगर हम अद्वैत के मेटाफिजिक्स की बात करें तो इसको हम फाइव कैटेगरीज में ब्रेक कर सकते हैं, जिसमें हम ब्रह्म, ईश्वर, जगत, माया और जीव को स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम इसमें स्टडी करेंगे ब्रह्म को। ब्रह्म, ब्रह्म क्या है? What is Brahma? So let me tell you, अगर आपने ब्रह्म को अंडरस्टैंड कर लिया सो आप मान लीजिएगा कि आपको शंकर का जो अद्वैत वेदांत का सिद्धांत है, जो फिलॉसफी है, वो मैक्सिमम क्या हो गई, क्लियर हो गई। अब शंकर के वेदांत में ब्रह्म जो है उसको दो पॉइंट ऑफ व्यू से कैटेगराइज करा गया है। पहला एसेंशियल और इनडिटर्मिनेट नेचर, जिसको हम ब्रह्म का स्वरूप लक्षण भी कहते हैं, एंड सेकंड सेकेंडरी और डिटर्मिनेट नेचर, जिसको हम ब्रह्म का तटस्थ लक्षण कहते हैं। अब ये क्या है? तो देखिए, ट्राई टू अंडरस्टैंड ब्रह्म कैसा है। तो ब्रह्म निर्गुण है, निराकार है। ब्रह्म जो है वो एग्जिस्टेंस है, कॉन्शियसनेस है, वो लिमिटलेस है। तो जब हम ब्रह्म को ऐसा कहते हैं तो ये ब्रह्म का क्या है, ये ब्रह्म का एसेंशियल नेचर है, but it is very hard to understand. इसीलिए हम क्या करते हैं, ब्रह्म को अपनी लैंग्वेज में अपने स्तर पर डिफाइन करते हैं और हम ये कहते हैं कि ब्रह्म क्या है, he is the creator of universe, जिसमें से सारे बीइंग्स जो है वो क्या हुए हैं, ओरिजिनेट हुए हैं। तो ये ब्रह्म का क्या है, ये ब्रह्म का सेकेंडरी एट्रीब्यूट है। What do you mean by sir attribute? Attribute का मतलब होता है गुणा, जिसको अभी हम डिटेल में समझने वाले हैं। अब सबसे पहले हम समझते हैं ब्रह्म के स्वरूप लक्षण को। अब स्वरूप लक्षण की अगर मैं बात करूं तो इसमें हम ब्रह्म के बारे में तीन चीजें समझेंगे कि ब्रह्म पहला क्या है, सत्यम ज्ञानम अनंतम। दूसरा ब्रह्म क्या है, सच्चित आनंद। और तीसरा ब्रह्म क्या है, सजातीय विजातीय स्वगत भेद शून्य। अब ये क्या है, तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं स्वरूप लक्षण को। अब स्वरूप लक्षण ये क्या है, इसका मतलब होता है किसी भी चीज का, किसी भी थिंग का एसेंशियल नेचर क्या है। तो ब्रह्म का जो एसेंशियल नेचर है उसमें हमने ब्रह्म को तीन चीजें बताया है, सत्यम ज्ञानम अनंतम, सच्चित आनंद और सजातीय विजातीय, और आप देख सकते हैं स्वगत भेद शून्य। ठीक है, अब सबसे पहले हम बात करते हैं सत्यम ज्ञानम अनंतम की। तो देखिए ब्रह्म क्या है? एज we have studied, ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या। ब्रह्म ही क्या है? सत्य है। ब्रह्म जो है कल भी था, आज भी है और कल भी रहेगा। ब्रह्म जो है वो त्रिकाल बाधित है। It is not contradicted by any time. ये हमेशा से जैसा था वैसा ही रहेगा। It is an unchanging entity. ये क्या है? ट्रुथ है जो क्या है? अनकॉन्ट्राडिक्टेड है। ये सत्य है, यही सत्य है। ब्रह्म ही रियल है। ब्रह्म इज ज्ञानम। अब ज्ञान से यहां पर ट्राई टू अंडरस्टैंड, इसका मतलब ऑर्डिनरी नॉलेज नहीं है। इसका जो मतलब है वो इससे काफी बियॉन्ड है। ये जो है ये वो नॉलेज नहीं है जिसमें हम डुअलिटी की बात करते हैं, एक सब्जेक्ट और एक ऑब्जेक्ट की बात करते हैं, एक नोअर की और एक नोन की बात करते हैं। ये इनसे क्या है, बहुत ज़्यादा बियॉन्ड है। ट्राई टू अंडरस्टैंड, यहाँ पे ये कहने की कोशिश हो रही है कि नॉलेज जो है वो ब्रह्म का एट्रीब्यूट या ब्रह्म का गुण नहीं है। ब्रह्म खुद क्या है? ब्रह्म खुद ही नॉलेज है। आप ब्रह्म को अगर समझ गए तो आप सब कुछ समझ गए, और आप ब्रह्म को ना समझे तो आप कुछ ना समझे। ठीक है। ब्रह्म इज अनंतम। ब्रह्म क्या है? तो ब्रह्म इनफाइनाइट है, इटर्नल है और अनलिमिटेड है। मतलब कि ब्रह्म क्या है? ये टाइम, स्पेस और कॉसेशन, मतलब किसी भी कारण के क्या है, परे है। ठीक है। सो ब्रह्म इज सत्यम ज्ञानम अनंतम। अनदर डेफिनेशन की अगर हम बात करें तो ब्रह्म क्या है? तो ब्रह्म जो है ये सच्चित आनंद है। अब ये जो टर्म्स है, ट्राई टू अंडरस्टैंड सच्चित आनंद, ये ब्रह्म के एट्रीब्यूट्स नहीं है। ये क्या है? ये ब्रह्म के कैरेक्टरिस्टिक्स है। अब सत्य क्या है? I guess मैंने आपको क्लियर कर दिया, जो सत्य है, जो सत्य है, जिसकी सत्ता है। I guess आपको याद आ रहा होगा ऑर्डर्स ऑफ रियलिटी, परमार्थिक सत्ता। परमार्थिक सत्ता किसकी है? तो ब्रह्म की है। इसलिए ब्रह्म क्या है? सत है। इसके अलावा ब्रह्म क्या है? तो ब्रह्म चित्त है। अब चित्त है, इसका मतलब ब्रह्म क्या है? कॉन्शियसनेस है। Now you must be thinking sir consciousness वो क्या होता है? सो ट्राई टू अंडरस्टैंड, आप ये सेशन देख रहे हैं, बट मुझे बताइए हमारी जो बॉडी है ये तो क्या है? ये तो एक मटेरियल ऑब्जेक्ट है। क्या ये किसी चीज को देख सकती है, अंडरस्टैंड कर सकती है? Definitely not. असल में हमारे शरीर के अंदर कुछ ऐसा है जो, जो भी अपने विजुअल्स है या जो भी अपने सेंसेस है उनको क्या कर रहा है, महसूस कर रहा है और उससे चीज़ों को कैलकुलेट कर रहा है, और इवन यही आपको क्या कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है। इसी को हम क्या कहते हैं, कॉन्शियसनेस कहते हैं या लाइफ कहते हैं।
बट ये लाइफ कैसी है अभी? ये लाइफ जो है अभी प्योर नहीं है, इम्प्योर है। इसमें आप क्या कहते हो? इसमें आप कहते हो मैं चिराग हूँ, मैं मोहित हूँ, आप रोहित हो वगैरह। तो ये कैसी कॉन्शियसनेस है? ये इम्प्योर कॉन्शियसनेस है। पर ब्रह्म कैसा है? ब्रह्म तो प्योर है, शुद्ध है। तो ब्रह्म कैसा है? ब्रह्म सच्चित है। अब जब आप सच्चित हो जाते हो, सो you understand कि मैं रोहित नहीं हूं, मैं मोहित नहीं हूं, मैं क्या हूं? मैं ब्रह्म हूं। मतलब आसान भाषा में कहूं तो मैं स्वयं ईश्वर हूं। और व्हेन यू अंडरस्टैंड दिस, आपको क्या हो जाता है? आप खुद क्या हो जाते हो? आप आनंद हो जाते हो। What I am trying to say, आपको हैप्पी होने के लिए, आपको खुश होने के लिए क्या होता है? डिफरेंट थिंग्स की रिक्वायरमेंट होती है, चाहे वो फ्रेंड्स हो, चाहे वो टीवी हो, चाहे वो डिलीशियस फूड हो। लेकिन जब आप सच्चित हो जाते हो तो आप स्वयं क्या हो जाते हो? आनंद हो जाते हो। आपको किसी और की ज़रूरत नहीं होती है आनंद के लिए, ब्लिस के लिए। तो ब्रह्म क्या है? ब्रह्म जो है सच्चित आनंद है और ब्रह्म जो है वो बीइंग कॉन्शियसनेस ब्लिस है। I guess आपको ये बात भी अब क्लियर होने लग गई होगी। इसीलिए हम ब्रह्म को क्या कहते हैं? निर्गुण ब्रह्म कहते हैं। सर ये निर्गुण ब्रह्म क्लियर नहीं हो रहा, तो ये भी आज के सेशन में अभी मैं आपको क्लियर करूंगा। अब इसके अलावा अगर हम बात करें भेदों की, तो अब देखिए भेद क्यों, तीसरी डेफिनेशन मुझे आपको अभी क्लियर करना है, that is ब्रह्म क्या है? सजातीय विजातीय स्वगत भेद शून्य। सो पहले try to understand what is भेद, डिफरेंस। तो भेद डिफरेंस की अगर हम बात करें तो ये तीन टाइप्स के माने गए हैं। पहला सजातीय भेद, इसका मतलब होता है ऐसा डिफरेंस जो किसके बीच में हो, जो ऑब्जेक्ट्स ऑफ सेम क्लास के बीच में हो, जैसे दो काउस के बीच का डिफरेंस। अब आप देख सकते हैं काउस जो है वो नियर अबाउट क्या होती है, एक जैसी दिखती है, बट में डिफरेंसेस कैसे होते हैं, जैसे इस काउ का कलर अलग है और इसका कलर क्या है, अलग है। इसके अलावा सेकंड डिफरेंस होता है विजातीय भेद। विजातीय भेद मतलब difference between objects of other classes. जैसे कि आप देख सकते हैं ये लॉयन है और ये काऊ है, इन दोनों की क्लास क्या है, स्पीशीज क्या है, डिफरेंट है। थर्ड इज सगत भेद, दैट इज इंटरनल डिफरेंस। अब जैसे अगर हम काऊ की बात करें तो इसका क्या है, इसका एक फॉर्म है, इसका एक शेप है, जिसके कारण इसके लेग्स, इसकी आईज, इसकी बॉडी, इसकी टेल, हम सबको क्या कर सकते हैं, डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो ये क्या होता है, सगत भेद होता है, जिसमें हम किसी एक ही काऊ या किसी एक ही चीज के डिफरेंट पार्ट्स की ही बात करते हैं। अब ब्रह्म क्या है, ब्रह्म की अगर एक और डेफिनेशन की हम बात करें, so Brahma is free from all differences, he is भेदारहितम। ब्रह्म जो है वो विदाउट डुअलिटी है। जैसा कि हमने समझा, हम अभी जो है अद्वैत को अंडरस्टैंड कर रहे हैं, तो यहाँ पर तो कोई डुअलिटी है ही नहीं, दो या दो से अधिक की सत्ता ही नहीं है। So Brahma is free from all difference, it is सजाति विजाति स्वगत भेद शून्य।
Now you must be thinking sir कैसे, प्लीज एक्सप्लेन। तो देखिए, ब्रह्म जो है उसका कोई सजाती भेद नहीं है, बिकॉज उसके जैसा तो कोई है ही नहीं, उसकी क्लास का तो कोई और है ही नहीं, वो तो अपनी क्लास का अलग ही है, एक ही है। इसी के अलावा ब्रह्म हैज नो विजाति भेद, ब्रह्म के अलावा तो कोई जाति ही नहीं है, तो जब कोई और जाति ही नहीं है तो फिर विजाति भेद कहाँ से हुआ। इसके अलावा ब्रह्म हैज नो सगत भेद, बिकॉज ब्रह्म क्या है, ब्रह्म निर्गुण है, निराकार है, उसका कोई फॉर्म नहीं है, वो फॉर्मलेस है। और जब फॉर्म ब्रह्म जो है वो फॉर्मलेस है तो डेफिनेटली उसका कोई स्वगत भेद भी नहीं होगा। सजाति विजातीय स्वगत भेद शून्य। अब निर्गुण ब्रह्म का मतलब क्या होता है, तो जैसे हम कहते हैं ओम, तो अब ये भी क्या है, ये क्या है, निर्गुण ब्रह्म है, क्योंकि यहाँ पर आपको आवाज सुनाई देती है पर कोई रूप दिखाई नहीं देता है। I guess अब आपको निर्गुण ब्रह्म जो है कुछ हद तक क्लियर हो रहा होगा, बट आपको ये ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा जब हम इसका रिवर्स सगुण ब्रह्म भी समझ लेंगे। तो देखिए, सेकंड है तटस्थ लक्षण ऑफ ब्रह्मा। अब जो हमने स्वरूप लक्षण समझा है उसमें हमने एक्चुअली क्या अंडरस्टैंड करा है, उसमें हमने निर्गुण ब्रह्म अंडरस्टैंड करा है। बट ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये जो निर्गुण ब्रह्म है इसको समझना क्या है, बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है, क्योंकि हमें बहुत इजीली डाइजेस्ट नहीं होता कि ऐसा भी कुछ हो सकता है। तो इसीलिए हम किसकी बात करते हैं, सगुण ब्रह्म की बात करते हैं, तटस्थ लक्षण ऑफ ब्रह्म की बात करते हैं। इससे आप काफ़ी ज़्यादा फेमिलियर है। तो ये तटस्थ लक्षण क्या होता है, ये सेकेंडरी कैरेक्टरिस्टिक्स होता है जो ब्रह्म में ओरिजिनली नहीं होता है, बट उसको एट्रीब्यूट किया गया है हम ह्यूमन बींग्स के द्वारा। जैसे हम अगर बात करें तो हम क्या करते हैं, हम इस वर्ल्ड की बात करते हैं। कैसे बात करते हैं, हम ये कहते हैं कि जो गॉड है, यहाँ पर मैं ब्रह्म को गॉड बोलूँगा, जो गॉड है उन्होंने क्या करा है, he is the creator, sustainer and destroyer of the world. हम यहाँ पर ब्रह्म को क्या दे देते हैं, एक फॉर्म दे देते हैं जिसमें हम कहते हैं Brahma Vishnu Mahesh, originator, sustainer and destroyer of the world. हम यहाँ पे ब्रह्म को नाम दे देते हैं, एट्रीब्यूट्स दे देते हैं, गुणा दे देते हैं, ताकि हम ब्रह्म को क्या कर पाए, समझ पाए, गॉड को हम समझ पाए और उसकी हम क्या कर पाए, वर्शिप कर पाए। आई गेस अब आपको बात कुछ हद तक क्लियर हो रही होगी। तो स्वरूप लक्षण ब्रह्म का एसेंशियल नेचर है जिसमें वो निर्गुण निराकार है, और तटस्थ लक्षण हम हमने जो एट्रीब्यूट्स ब्रह्म को दिए हैं खुद ब्रह्म को समझने के लिए वो है जिसमें ब्रह्म क्या है, सगुण ब्रह्म है। आई गेस अब आपको बात समझ में आ रही होगी। जो आप गीता देखते हो, गीता में आपने ब्रह्म का जो रूप देखा है वो क्या है, गीता के सार में जो अर्जुन ने ब्रह्म का रूप देखा है वो क्या है, सगुण ब्रह्म है। क्योंकि वहां पे ब्रह्म का क्या है, एक फॉर्म है, ब्रह्म क्या है, सगुण है। ठीक है, तो इस तरह से मैं आपको ये एक्सप्लेन कर रहा हूं कि ब्रह्म क्या करता है, अपने आप को दो फॉर्म में मैनिफेस्ट करता है। इन इटसेल्फ, असल में ब्रह्म क्या है? एब्सोल्यूट है, निराकार, फॉर्मलेस, कोई रूप नहीं, हाथ पांव कुछ नहीं, ठीक है। इनडिटर्मिनेट, निर्गुणा, निर्गुण मतलब कोई स्पेसिफिक गुण नहीं है, बट ऐसा नहीं कह सकते एग्जैक्टली ब्रह्म क्या है, असल में गुणों से परे है। अनक्वालिफाइड, निर्विशेष, इसके कोई स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स या लक्षण नहीं है। इटर्नल, कल था आज है और कल भी रहेगा। अकारत, नॉन एजेंट, जिसका कोई कारण नहीं है। इस तरह से ब्रह्म क्या है, इनडिफाइनेबल है, अनिर्वचनीय है। यानी कि I want to से कि ब्रह्म को अगर कोई कहता है कि मैं समझ गया, इसका मतलब वो ब्रह्म को नहीं समझा, ठीक है। ब्रह्म क्योंकि क्या है, अनिर्वचनीय है, जिसको आप डिस्क्राइब नहीं कर सकते, जिसको आप डिफाइन नहीं कर सकते। बट ट्राई टू अंडरस्टैंड, यही निर्गुण ब्रह्म जब किससे एसोसिएट हो जाता है, ये अपनी माया से एसोसिएट हो जाता है। माया क्या है ये हम आज के सेशन में समझेंगे। जब ये अपनी माया से एसोसिएट हो जाता है तो इसी को हम क्या मानते हैं, इसी को हम मान लेते हैं सगुण ब्रह्मा, जो कि क्या है, क्वालिफाइड है, जिसके कैरेक्टरिस्टिक्स है, जो डिटर्मिनेट है, जो कि सगुण है, जिसके गुण भी है। और इसी को हम क्या बोलते हैं, हम लॉर्ड बोलते हैं, ईश्वर बोलते हैं, यानी कि creator, preserver and destroyer of the universe. I guess अब आपको ये बातें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अब इसके बाद ब्रह्म जो है, इस तरह से हम इसको क्या कह सकते हैं, हम दो पॉइंट ऑफ व्यू से इसको देख सकते हैं। अब I guess जो हमने सत्ता के स्तर यानी ऑर्डर्स ऑफ रियलिटी अंडरस्टैंड की थी, वो अब आपको यहाँ पे यूटिलाइज होगी। पहला निर्गुण ब्रह्म, ये निर्गुण ब्रह्म क्या है, ये परमार्थिक सत्ता है। सेकंड सगुण ब्रह्म, सगुण ब्रह्म क्या है, तो ये व्यवहारिक सत्ता है। परमार्थिक सत्ता अल्टीमेट मेटाफिजिकल रियलिटी, जहां तक हमें पहुंचना है कि ब्रह्म अलोन ही क्या है, रियल है। बट इस फिजिकल वर्ल्ड में हम क्या करते हैं, हम गॉड की जो है आइडल्स बना लेते हैं और उसकी वर्शिप करते हैं, मूर्तियां बना लेते हैं और उसकी वर्शिप करते हैं, उसका एक रूप मान लेते हैं कि उनके चार हाथ हैं, उनमें हाथ में तलवार है वगैरह वगैरह। तो ये सगुण ब्रह्म ये क्या है, ये व्यवहारिक सत्ता है जो हमारे इस वर्ल्ड में जिसमें हम रह रहे हैं उसमें होती है। और यहाँ पर ब्रह्म को किससे जोड़ा जाता है, उसकी माया से जोड़ा जाता है। इसका एक फॉर्म होता है, ब्रह्मा विष्णु महेश जैसा एक नाम होता है, और इसमें वो सारी सुपीरियर क्वालिटीज होती हैं, जैसे कि omniscience, omnipotence, goodness, beauty etcetera. इसी को हम क्या कहते हैं, गॉड कहते हैं। So what I am explaining here कि निर्गुण and try to understand very carefully, बहुत काम की बात बोलने वाला हूं मैं। निर्गुण एंड सगुण ब्रह्म ये दोनों दो डिफरेंट रियलिटीज नहीं है।
सेम ब्रह्म क्या है, निर्गुण है, सगुण है, पर है, अपर है, हायर है और लोअर ब्रह्म भी है। बस ये क्या है, ये व्यू पॉइंट्स का देखने के नजरिए का क्या है, डिफरेंस है। इस तरह से Shankaracharya क्या करते हैं, एक कंसिस्टेंसी लाते हैं उपनिषदिक ब्रह्म के दो सेट्स, सगुण और निर्गुण ब्रह्म में। I guess अब आपको काफी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और इसी को और क्लियर करते हुए उनका एक कॉन्सेप्ट है, that is neti neti concept of Brahma. अब देखिए उपनिषद्स में दिया है कि अगर हमें ब्रह्म को अंडरस्टैंड करना है तो ये जो इसको प्योर बीइंग को हमें क्या करना होगा, नेगेटिव वेज में डिस्क्राइब करना होगा। मतलब ब्रह्म का जो नॉलेज है वो हम अपने ऑर्डिनरी प्रैक्टिकल नॉलेज से गेन नहीं कर सकते, हम ब्रह्म को अपने प्रैक्टिकल नॉलेज से अंडरस्टैंड नहीं कर सकते। अगर ब्रह्म को जानना है तो इसका बेस्ट वे क्या होगा, कोई भी आपसे पूछे ब्रह्म ऐसा है तो आपको बोलना होगा not this, नहीं ऐसा नहीं है। आप कहोगे ब्रह्म, कोई आपसे कहे ब्रह्म वैसा है तो आपको कहना होगा not that, नहीं ऐसा भी नहीं है। यानी नेति नेति, नहीं ऐसा नहीं है, नहीं वैसा नहीं है, ठीक है। But it try to understand, it does not mean कि ब्रह्म क्या है, एक नेगेटिव कॉन्सेप्ट है, या फिर ब्रह्म जो है वो नॉन एंटिटी है, या फिर ऐसा नहीं है वैसा नहीं है तो वॉइड है, खाली है। बस इतना समझिए, इसके जैसा कोई दूसरा है ही नहीं, तो आप कैसे कह सकते हो ब्रह्म कैसा है। It is all full, absolute, infinite, changeless, self existent, self delight, self knowledge and self bliss, स्वयं आनंद। I guess अब आपको समझ में आ रहा होगा कि ब्रह्म जो है कैसा है। बस आप इतना समझिए, कोई भी पूछे ब्रह्म ऐसा नहीं है। अब सगुण ब्रह्म की हम बात करते हैं, क्योंकि आप मेटाफिजिक्स जो है शंकर की, उसमें हमें ब्रह्म के बाद अंडरस्टैंड करना है ईश्वर को। और जैसा कि आपने समझा, ब्रह्म में ही क्या है, ईश्वर भी है। ब्रह्म जो है उसी का जो सेकेंडरी एट्रीब्यूट है वो क्या है, सगुण ब्रह्म है, ईश्वर है, लॉर्ड है। जिसमें ब्रह्म का क्या होता है, ब्रह्म जो है सगुण होता है, उसका आकार होता है, उसका फॉर्म होता है। सो, अगर इसको हम डिफाइन करना चाहें तो जब ब्रह्म क्या करता है, क्रिएशन, प्रिजर्वेशन और डिस्ट्रक्शन का वर्क करता है अपनी माया से, तो उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम जो है सगुण ब्रह्म जो है कहते हैं। सगुण का मतलब क्या होता है, तो देखिए सगुण का मतलब होता है जिसके पास गुण हो। Try to understand, if you want to do anything, आपको ये वर्ल्ड जो है इसको क्रिएट करना है, इसको सस्टेन करना है, इसको डिस्ट्रॉय करना है, तो आपको क्या करना होगा, आपको कुछ गुणास जो है होना ज़रूरी हो जाएगा। जैसे ब्रह्म में गुणा है, ब्रह्म से मेरा मतलब यहाँ पे ब्रह्मा विष्णु महेश, ब्रह्मा विष्णु महेश में क्या है, गुण है। So do anything to act one has to possess gunas. Other words में अगर हम बात करें तो जैसा कि मैंने अभी समझा है, ब्रह्म जो है ये क्या है, ये सेकेंडरी ब्रह्म जो है उसका ईश्वर क्या है, सेकेंडरी एट्रीब्यूट फॉर्म है, ठीक है। और ये ईश्वर जो है, ट्राई टू अंडरस्टैंड, ईश्वर के गुण है ना ये, ओमनीपोटेंट, ओमनीसियंस, ओमनीप्रेजेंट। तो ईश्वर क्या है? ईश्वर ओमनीपोटेंट है, ऑल पावरफुल है, जिसको चार्वाक डिनाई कर रहे थे लास्ट सेशन में, उसी को ये Shankaracharya क्या कर रहे हैं, पूरी तरह से एक्सेप्ट कर रहे हैं कि ब्रह्म जो है वो बाढ़ वगैरह, फ्लड वगैरह कुछ भी रोक सकता है। Brahma is omniscient, Brahma knows everything. आप क्या प्रेयर कर रहे हो, what you want from Brahma, वो सब जानते हैं। बट यहाँ पे ब्रह्म से हमारा मतलब क्या है, ईश्वर है। तो ईश्वर जो है वो क्या है, ओमनीसिएंट है, वो सब जानते हैं। अब आप कहोगे सर चार्वाक में आपने समझाया था, बट स्टिल ये हम जो चाहते हैं वो हमें क्यों नहीं दे देते? So the answer is here कि जो ईश्वर है वो हमें वही देते हैं जो हम क्या करते हैं, डिजर्व करते हैं। तो आपको मांगना नहीं है, आपको डिजर्विंग बनना है। ब्रह्म इज ओमनीप्रेजेंट, ब्रह्म जो है सब जगह है। मैं स्वयं ब्रह्म हूँ, मेरे अंदर अच्छाई भी है और बुराई भी है। तो ब्रह्म जो है वो क्या है, सभी जगह है। इसके अलावा Ishwar is the cause of both subtle and gross universe. जब हम ब्रह्म, जब हम यहाँ पर जगत कॉन्सेप्ट समझेंगे Shankaracharya का, तो उसमें हम सटल और ग्रॉस यूनिवर्स को भी क्लियर कर लेंगे। इसके अलावा Brahma is said to be the bestower of results. अब इसका मतलब क्या होता है बेस्टोवर का? इसका मतलब होता है कर्म फलदाता। तो देखिए ब्रह्म क्या करता है, जो भी हम एक्शंस कर रहे हैं, जो भी हम कर्मा कर रहे हैं, उसका हमें क्या देता है, उसके हमें फ्रूट्स देता है, चाहे वो अच्छे हो या फिर खराब हो। ईश्वर लेकिन क्या है, try to understand, Ishwar is unaffected by karma, क्योंकि ईश्वर ना तो डूअर है ना रीपर है। मतलब ईश्वर को अपने जो कर्मा है उसके एक्शंस का क्या नहीं करना पड़ता, कोई फ्रूट फेस नहीं करना पड़ता, क्योंकि वो कर्मा से क्या है, अनइफेक्टेड है। And last but not the least, Brahma क्या है, एवर लिबरेटेड है, क्योंकि जो माया है जिसने हमें क्या करा है, मोक्ष से दूर कर दिया है, जो हमारा जीवात्मा है अविनाशी, ठीक है, ट्राई टू अंडरस्टैंड, जो हमारा अविनाशी जीवात्मा है उसको क्या करा है, उसको जकड़ लिया है, जिसके कारण हम मोक्ष से दूर हो गए हैं। तो ईश्वर के साथ ऐसा नहीं है, वो एवर लिबरेटेड है, क्योंकि वो अपनी माया से क्या नहीं होता, कंसील नहीं होता, हाइड नहीं होता, इफेक्ट नहीं होता। इस तरह से ब्रह्म क्या है, फ्री फ्रॉम इग्नोरेंस है, अज्ञान से ब्रह्म क्या है, फ्री है। अब ये इग्नोरेंस को, अज्ञान को, अविद्या को भी हम आज के ही सेशन में, जैसा कि मैंने कहा, क्लियर करेंगे।
आफ्टर दिस सोल, आत्मन। अब देखिए, जब हम कॉन्सेप्ट की बात करते हैं Shankaracharya की, सो जैसा कि हमने समझा कि ब्रह्म और आत्मन यानी सोल, ये क्या नहीं है, ये नॉन डिफरेंट नहीं है, ये अलग नहीं है। तो असल में जब हमें अपने इंडिविजुअल सेल्फ का ज्ञान हो जाता है, नॉलेज हो जाता है, जब हमें समझ जाते हैं कि हम चिराग नहीं है, हम मोहित नहीं है, हम रोहित नहीं है, तो उस समय हमारा जो इंडिविजुअल सेल्फ है उसी को हम क्या कहते हैं, आत्मन कहते हैं। मतलब ब्रह्म और आत्मन क्या है, असेंशियली वन है। मतलब ब्रह्म का अगर आप आत्मविचार, यो ये Shankaracharya है, इनका हम आत्मविचार नहीं भी पढ़े तो कोई डिफरेंस नहीं पड़ता, क्योंकि जो ब्रह्म है वही क्या है, आत्मन है। बट स्टिल मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं ताकि आप जब बुक्स पढ़े आपको क्लियर रहे कि जो आपने ब्रह्म के बारे में पढ़ा है वही की वही अप्लाई हो जाता है किस पे, आत्म पे भी। इसीलिए ये क्या है, ये प्योर कॉन्शियसनेस है। ये जानती है कि ये इस शरीर में जो है सीमित नहीं है, इससे बाउंडेड नहीं है, ये इससे क्या है, बियॉन्ड है। It is the individual self. अब now you must be thinking sir individual self क्या है? तो देखिए, जब हम एथिक्स पढ़ेंगे शंकर का या फिर हम उनका लिबरेशन यानी मोक्ष का कॉन्सेप्ट समझेंगे तो उस समय आप समझोगे कि नेचर ऑफ सेल्फ क्या होता है। ये होता है मतलब हम क्या है, हम एक्चुअली में इटर्नल है, कल थे आज है आगे भी रहेंगे। हमसे मतलब मैं नहीं, आत्मा की बात हो रही है, हमारी आत्मा की बात हो रही है। ये इमॉर्टल है, ये प्योर है, ये अनलिमिटेड है और ये ब्लिसफुल है। पर नॉट सेल्फ, यानी कि मैं बात कर रहा हूं अब चिराग की, तो चिराग क्या है, नॉन इटर्नल है, मॉर्टल है, इम्प्योर है, लिमिटेड है, सॉरोफुल है। लेकिन जो मेरे अंदर आत्म है वो क्या है, वो सेल्फ है। तो जो सेल्फ है वो क्या है, सेल्फ इम्यूनलेस है, वो जो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट डुअलिटी है उससे बियॉन्ड है। ये नोअर, नोन और नॉलेज की ट्रिनिटी से भी क्या है, बियॉन्ड है। इवन सारी कैटेगरीज के इंटेलेक्ट से क्या है, बियॉन्ड है। ये क्या है, अनक्वालिफाइड एब्सोल्यूट है। अनक्वालिफाइड हमने अभी ब्रह्म में समझा क्या होता है। ये जो आत्म है यही क्या है, यही बेसिस है of all kinds of knowledge का। जैसा कि मैंने अभी आपको कॉन्शियसनेस में समझाया कि जब ये आप वीडियो देख रहे हो तो एक्चुअली आप नॉलेज गेन कर रहे हो, बट ये मटेरियल बॉडी नॉलेज नहीं गेन कर सकती। ये तो क्या है, ये सिर्फ और सिर्फ मीडियम है जिसके माध्यम से आप इस वर्ल्ड को क्या कर रहे हो, एक्सपीरियंस कर रहे हो। असल में ये जो नॉलेज है ये आपके अंदर का जो आत्म है वो गेन कर रहा है। इसी के कारण आपको सारे प्री सपोजिशंस, प्रूफ्स और नॉलेज जो है वो उसके बेसिस जो है समझ में आ रहे हैं। ये सेल्फ जो है, ये जो आत्मन है, ये आपके अंदर भी है और आपके बिना भी है, ये आपके आगे भी है, ये आपके पीछे भी है, ये आपके राइट में भी है, ये आपके लेफ्ट में भी है, ये आपके अबोव भी है, ये आपके बिलो भी है, ये सब जगह है। और ये जो आत्मन जिसको चार्वाक ने डिनाई कर दिया था, उस पर Shankaracharya कहते हैं कि ये सेल्फ एविडेंट है, ये स्वतः सिद्ध है, इसको किसी प्रूफ की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि इसको हम डिनाई ही नहीं कर सकते, क्योंकि जो इसको डिनाई कर रहा है ये उसका अपना खुद का क्या है, एसेंस है। अब मुझे लगता है कि आपको ब्रह्म, ईश्वर और सोल, जो कि तीनों काफ़ी हद तक कनेक्टेड है, अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। Now let us understand Maya. What is Maya? So हमने अभी तक जो शंकर की फिलॉसफी समझी है, it says ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या जीवो ब्रह्मेव नापरा। मतलब ब्रह्म अलोन क्या है, रियल है, और ये जो वर्ल्ड है ये रियल नहीं है। बट स्टिल होता क्या है, हमें ब्रह्म की जगह असल में क्या दिखाई देता है, हमें जो है ये वर्ल्ड जो है रियल दिखाई देता है। So what is the reason? तो इसका रीजन है माया, जो कि ब्रह्म की क्या है, पावर है, जिसके जरिए वो हमें ब्रह्म की जगह ये वर्ल्ड जो है इसको रियल दिखाता है। But now you must be thinking sir still Maya क्या है? तो देखिए, अगर मैं माया के मीनिंग की बात करूं तो ऑफन इसे मिसअंडरस्टूड किया जाता है किसके तौर पे, इल्यूजन के तौर पे, फॉल्स के तौर पे या मिथ्या के तौर पे। Not only in India but even जो वेस्टर्न फिलोसफी है उसमें भी। बट जो शंकर की फिलोसफी है उसके अकॉर्डिंग जो माया है, it is a combination of two words, मा एंड या, जिसका मतलब होता है that which is not. Sir that which is not, ये जो नहीं है, सर इसका क्या मतलब होगा? सो देखिए, इफ हम सेस करते हैं कि द वर्ल्ड इज माया, तो वर्ल्ड माया है, इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब एक्चुअली जो वर्ल्ड है वो क्या है, उस हमें अपीयर हो रहा है, हमें अपीयर हो रहा है एक रियलिटी के फॉर्म में जो एक्चुअली में इसका असेंशियल और अल्टीमेट नेचर नहीं है। I guess हमने जो ब्रह्म के बारे में क्लैरिटी अचीव की है उसमें आप समझ चुके हैं असेंशियल नेचर क्या होता है, तो वो निर्गुण ब्रह्म होता है, बट हमें वो किस रूप में दिख रहा है, हमें वो सगुण ब्रह्म के रूप में दिख रहा है जो उसका एसेंशियल नेचर नहीं है। और ये जो नेचर है, ये जो सगुण ब्रह्म है, ये क्या होगा, इसका कोई एग्जिस्टेंस नहीं रह जाएगा जब हमें क्या मिल जाएगा, राइट नॉलेज जो है मिल जाएगा। I guess meaning of Maya आपको स्लाइड क्लियर होगा, बट अभी भी आपको समझना होगा माया एक्चुअली क्या है। सो ट्राई टू अंडरस्टैंड, माया असल में it is a power of Brahma. अब ये किस तरह की पावर है? So it is a mysterious power. Sir mysterious क्यों? क्योंकि हमारे जो शास्त्र हैं, हमारे जो वेद वगैरह हैं, उनमें भी माया को क्या बताया गया है, it is known as a illusionary principle. जिस तरह से हम ब्रह्म का कंप्लीट नॉलेज अचीव नहीं कर सकते, उसी तरह से माया का भी कंप्लीट नॉलेज अचीव नहीं किया जा सकता। बट what is known कि माया क्या है, ये एक मिस्टीरियस पावर ऑफ ब्रह्मा है जो क्या करती है, जो try to listen carefully, which conceal the nature of consciousness. Sir, conceal the nature of consciousness. So जैसा कि हमने समझा कॉन्शियसनेस क्या है, आप इस सेशन को सुन रहे हैं तो आपके अंदर कोई है जो इस सेशन को एक्सपीरियंस कर रहा है, फील कर रहा है, अंडरस्टैंड कर रहा है और उस पर अपनी एक ओपिनियन फॉर्म कर रहा है, तो वो क्या है, कॉन्शियसनेस है। पर उसको हम किस तरह की कॉन्शियसनेस कहेंगे? फिलहाल हम उसको फॉल्स कॉन्शियसनेस कहेंगे, क्योंकि इसके अंडर में आप खुद को क्या कर रहे हैं, मोहित, रोहित, सोहन जो है वो मान रहे हैं। पर ये प्योर कब होगी? जब आप ये समझ जाएंगे कि आप क्या हैं, ब्रह्म है। तो माया क्या कर रही है, आपकी जो कॉन्शियसनेस है उसे क्या कर रही है, कंसील कर रही है, हाइड कर रही है, जो आपकी रियल कॉन्शियसनेस है। और आपको क्या दिखा रही है, आपको it is projecting a world of plurality, जिसमें आप कहते हैं ये मेरे मादर है, ये मेरे फादर है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो माया एक पावर ऑफ ब्रह्म है जो कंसील कर रही है कॉन्शियसनेस को और आपको प्रोजेक्ट कर रही है वर्ल्ड ऑफ प्लूरैलिटी। मतलब ये एक ऐसी पावर ऑफ ब्रह्मा है जो क्या कर रही है, जो वर्ल्ड ऑफ अपीयरेंस जो है हमें क्रिएट करके दे रही है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये जो माया पावर है ब्रह्म की, ये फंक्शन करती है टू वेज में। इसमें पहला वे है that is आवरण शक्ति। आवरण, आवरण का मतलब होता है किसी चीज को कवर कर लेना, या फिर इंग्लिश में कहें तो ऑब्सक्योर, व्हील या कंसील कर लेना। अब इसको अगर मैं क्लियर करना चाहूं तो ये क्या है, जिस प्रकार से अकॉर्डिंग टू विच एक अगर हम बात करें किसकी, रोप की, तो रोप का क्या होता है, जो रियल नेचर है उसको क्या कर सकती है, जो डार्कनेस है वो कवर कर सकती है। तो उसी तरह से जो ब्रह्म है उसकी क्या करती है, जो माया है उसके ऊपर एक आवरण जो है चढ़ा देती है, एक कवर जो है चढ़ा देती है, जिससे ब्रह्म क्या हो जाते हैं, हाइड हो जाते हैं। ये क्या है, ये माया की पहली पावर है। अब उसकी सेकंड पावर की बात करूं तो सेकंड पावर है फ्रेंड्स that is विक्षेप शक्ति। विक्षेप शक्ति जिसको हम कह सकते हैं प्रोजेक्टिंग पावर ऑफ ब्रह्मा। अब इसमें क्या होता है, तो इसमें जो है जो रोप जो है जिसको आपने डार्कनेस से क्या कर दिया है, कवर कर दिया है, उसी रोप में आपको क्या होता है, इल्यूजन होता है किसका, स्नेक का। तो ये जो प्रोजेक्शन है ये जो है ब्रह्म की माया की क्या है, सेकंड पावर है, जिसमें क्या होता है, हमें इल्यूजन जो है मिलता है किसका, रोप में स्नेक का। तो इसी तरीके से जिस ब्रह्म को ढक लिया है किसने, माया की पहली शक्ति आवरण शक्ति ने, उसी को क्या करा जाता है, किस रूप में आपको शोकेस करा जाता है, प्रोजेक्ट करा जाता है, उसको वर्ल्ड के फॉर्म में प्रोजेक्ट करा जाता है। और यही जो सेम मैटर है लास्ट की जो लाइंस है उनमें रिटर्न है। You can see Maya obscure the self और Brahma and projects the world in its place. जबकि जो रियल नेचर है ब्रह्म का वो ये नहीं है। तो हमें क्या होता है, इससे जो ब्रह्म है वही किस रूप में नोअर, डूअर और एक्सपीरियंसर के फॉर्म में फील होने लग जाता है। तो माया क्या है? माया जो है ये एक ऐसी पावर है जो क्या होती है, ब्रह्म के साथ जब एसोसिएट हो जाती है तो उससे हमें जो ब्रह्म है वही क्या लगता है, वो इस वर्ल्ड का मटेरियल कॉज और क्रिएटर ऑफ द वर्ल्ड जो है लगने लग जाता है। Now you must be thinking sir material cause और क्रिएटर ऑफ द वर्ल्ड इसका क्या मतलब है? सो ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर मैं एक मड के पॉट की बात करूं, सो टेल मी मड का जो पॉट है वो किसका बना है? डेफिनेटली आप कहेंगे सर मिट्टी का। तो मिट्टी उसका क्या है, मटेरियल कॉज है जिससे वो बना है। और now tell me उसे किसने बनाया है? सो, उसे जो है डेफिनेटली कुम्हार ने बनाया है। तो वो जो कुम्हार है वो क्या है, उसका क्रिएटर। तो ब्रह्म जब माया के साथ एसोसिएट हो जाता है तो वो हमें वर्ल्ड का मटेरियल कॉज और क्रिएटर दोनों क्या होता है, अपीयर होने लग जाता है। I guess अब आपको काफी हद तक ये क्लियर हो गया होगा। अब इसके बाद नेचर ऑफ माया। तो माया की अगर मैं नेचर की बात करूं तो इसका फर्स्ट पॉइंट है माया मटेरियल है और अनकॉन्शियसनेस। अब ट्राई टू अंडरस्टैंड, हमारी जो कॉन्शियसनेस है उसको माया क्या कर रही है, कहीं ना कहीं उसको कंसील कर रही है और उसको अलग फॉर्म में प्रोजेक्ट कर रही है। सो डेफिनेटली ये खुद कॉन्शियसनेस नहीं है, ये क्या है, unconscious. Second, Maya is the power of Brahma. तो माया जो है ब्रह्म की एक पावर है जो उसके अंदर ही क्या है, इनहेरेंट है। अब इसका मतलब माया को पावर किससे मिल रही है, तो it is supported by Brahma. और यह कंप्लीटली डेफिनेटली क्या होगी, ब्रह्म पर क्या होगी, डिपेंडेंट होगी। नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो माया जो है वो क्या है, इट इज बिगनिंगलेस, ठीक है, ये अनादि है। इट मींस कि किस पॉइंट पर, किस टाइम पर ये ऑपरेशन जो है स्टार्ट हुआ, इसकी हमें कोई नॉलेज नहीं है। बट स्टिल आप माया को क्या नहीं कह सकते, आप इसको अनंत नहीं कह सकते। You can not say it अनंत और इनफाइनाइट, बिकॉज हमें जैसे ही क्या होगा, ब्रह्म ज्ञान का नॉलेज होगा, वैसे ही माया, अज्ञान या फिर हम कह सकते हैं इग्नोरेंस, हम इसको क्या कर लेंगे, ओवरकम कर लेंगे। सो लिसन केयरफुली, माया क्या है, वो बिगनिंगलेस है, अनादि है, बट वो क्या नहीं है, अनंत नहीं है। उसका क्या हो सकता है, एंड जो है हो सकता है, वो एंडलेस जो है नहीं है। इसके बाद नेचर ऑफ माया कैसा है, तो इट इज अनडिस्क्राइबेबल, यानी अनिर्वचनीय, जिसके बारे में आप वचन नहीं कर सकते। वाई सो? बिकॉज माया ना तो रियल है और ना ही अनरियल है। So you must be thinking ये क्या है, तो इसको रामानुज जी ने क्रिटिसाइज किया है, जो हम आज के सेशन में आगे देखेंगे। अब नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो Maya is of the nature of ignorance.
अगर मैं आपको शुद्ध हिंदी में एक्सप्लेन करूंगा तो ये आपको ज़्यादा अच्छा क्लियर होगा। माया जो है वो अज्ञान स्वरूप है, तो इसका नेचर कैसा है? अज्ञान के जैसा है। और इसको क्या करा जा सकता है? It can be removed by the right type of knowledge. ठीक है, next point, Maya is positive. Maya जो है, यू विल बी थिंकिंग कि माया कुछ नेगेटिव है, but let me tell you, जब हम नेचर ऑफ माया की बात करते हैं, so Maya is called positive, यानी कि भाव रूपा। अब why is it is called positive? So try to understand. Maya जो है इसके बारे में इट इज रिटर्न दैट कि ये कोई नेगेटिव प्रिंसिपल नहीं है, बिकॉज इसका क्या है, इसका एक पॉजिटिव फंक्शन है। ये जो अनरियल है, मतलब कि जो हमारा वर्ल्ड है उसको क्या करती है, रियल की प्लेस में, ब्रह्म की प्लेस में प्रोजेक्ट कर रही है, और ये इसका क्या है, एक पॉजिटिव फंक्शन है। ठीक है, नेचर ऑफ माया के बाद नाउ लेट अस अंडरस्टैंड विवर्तवाद। अब विवर्तवाद क्या है? So it is nothing new. जो हमने माया के बारे में समझा है, समथिंग समथिंग, वही बात हम जो है यहाँ अंडरस्टैंड करेंगे। विवर्तवाद को हम अदर नेम से भी जानते हैं, that is theory of appearance और सुपर इम्पोजिशन। जैसा कि अभी हमने अंडरस्टैंड करा कि मैं आपको वही एक जिस्ट में बता देता हूं कि रोप जो है उसको क्या करती है, डार्कनेस जो है वो कंसील कर लेती है, और कंसील करने के बाद वो उसको प्रोजेक्ट करती किसके फॉर्म में, स्नेक के फॉर्म में। बट टेल मी, जो रोप है क्या वो एक्चुअली स्नेक के फॉर्म में ट्रांसफॉर्म हुई है? डेफिनेटली नॉट। ये सिर्फ और सिर्फ हमें क्या हो रही है, अपीयर हो रही है। और जैसे ही हमें राइट टाइप ऑफ नॉलेज मिल जाएगा, ब्रह्म ज्ञान मिल जाएगा, और वो नॉलेज क्या है ये भी हम अपने सेशन के एंड में समझेंगे, जब हम समझेंगे जो Shankaracharya है उनका लिबरेशन का प्रिंसिपल, तब आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि ब्रह्म ज्ञान क्या है, राइट टाइप ऑफ नॉलेज क्या है। तो जैसे ही वो आपको मिल जाएगा, you will be able to understand कि एक्चुअली में आपके सामने स्नेक नहीं है, रोप है। इसी बात को जो क्या कहते हैं Shankaracharya है वो क्या कहते हैं, वो इसको विवर्तवाद कहते हैं। अब इसमें विवर्तवाद में क्या होता है, नाउ लेट अस स्टडी. तो विवर्तवाद में जैसे स्नेक है उसको क्या करा जाता है, उसको सुपर इम्पोज हो जाता है, वो किस पर, रोप के ऊपर डार्क में। उसी तरह से ये वर्ल्ड और बॉडी क्या हो गई है, ये ब्रह्म के ऊपर सुपर इम्पोज हो गई है। बट जैसे ही हमें राइट नॉलेज मिल जाएगा रोप का, वैसे ही हम समझ जाएंगे कि स्नेक बस क्या है, वो इल्यूजन है, और रोप क्या हो जाएगी, वैनिश हो जाएगी। इन द सेम वे अगर हमें ब्रह्म का क्या मिल जाएगा, नॉलेज मिल जाएगा, तो इल्यूजन ऑफ बॉडी और वर्ल्ड भी क्या हो जाएगा, डिसअपियर हो जाएगा। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको लाइन जो मेंशन करनी है लिखते टाइम, that is इन विवर्तवाद जो कॉज है, अब कॉज कौन है? सो कॉज यानी कि जो माया है वो क्या करती है, इफेक्ट प्रोड्यूस करती है। इफेक्ट यानी कि इस वर्ल्ड को क्या करती है, प्रोड्यूस करती है विदाउट अंडरगोइंग एनी चेंज। मतलब जो ब्रह्म है, ब्रह्म जो है वो वर्ल्ड में चेंज हुए बिना ही क्या करता है, हमें जो है शो होता है। Sir what are you trying to say? तो देखिए मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं कि जो ब्रह्म है वो अपने आप को वर्ल्ड के रूप में चेंज नहीं करता है, वो सिर्फ और सिर्फ प्रोजेक्ट होता है किसके रूप में, वर्ल्ड के रूप में। किसके कारण? माया के कारण। इसको अगर मैं एग्जाम्पल से बोलूं तो स्नेक क्या है, सिर्फ और सिर्फ अपीयरेंस है रोप के ऊपर, बट एक्चुअली जो रोप है उसने अपने आप को ट्रांसफॉर्म नहीं करा है स्नेक में। जैसे मिल्क जो है वो अपने आप को किस में ट्रांसफॉर्म कर लेता है, कर्ड में ट्रांसफॉर्म कर लेता है, और एक बार वो कर्ड में ट्रांसफॉर्म हो जाए तो आप उससे वापस से मिल्क फॉर्म नहीं कर सकते। मतलब कि ब्रह्म क्या है, ब्रह्म जो है वो इम्यूटेबल है, चेंजलेस है, इटर्नल है। वो कल था, आज है और आगे भी वो रहेगा, ठीक है। इट दो देयरफॉर जो ब्रह्म है वो खुद को क्या नहीं करता, वो कभी अपने आप को वर्ल्ड के फॉर्म में चेंज नहीं करता। सिर्फ ब्रह्म को आप कंसील कर सकते हो और उसको वर्ल्ड के फॉर्म में प्रोजेक्ट कर सकते हो। सो, इस तरह से ब्रह्म जो है वो क्या बन जाते हैं, कॉज ऑफ द वर्ल्ड बन जाते हैं, बट किससे? अपनी पावर माया से, जो कि क्या है, उनकी एक मिस्टीरियस पावर है। अब लेकिन जैसा कि हमने समझा, when you came to know कि असल में स्नेक नहीं है, रोप है, तो आपका फियर क्या हो जाएगा, डिसअपियर हो जाएगा और you will not run away from it. और यानी कि जैसे आपको रियलाइज होगा किसके बारे में, इटर्नल इम्यूटेबल ब्रह्म के बारे में, सो वैसे ही आप जो है इस वर्ल्ड के जो नेम्स हैं, जो फॉर्म्स हैं, इन सब से क्या हो जाएंगे, अनअफेक्टेड हो जाएंगे। जैसे ही ट्राई टू लिसन केयरफुली, जैसे ही अविद्या यानी कि अज्ञान, व्हील ऑफ इग्नोरेंस डिस्ट्रॉय हो जाएगा, किससे? Through knowledge of the eternal से। सो आप क्या करेंगे, शाइन करेंगे अपने ट्रू एंड डिवाइन स्प्लेंडर में। ट्रू और डिवाइन स्प्लेंडर का मीनिंग होगा कि आप जो है अपने दिव्य वैभव से क्या करेंगे, शाइन करने लग जाएंगे। I guess अब आपको विवर्तवाद जो है काफी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इन द सेम वे एक और चीज क्वेश्चन करी जाती है, what is Maya and avidya. So हमने अभी तक जो क्लियर आउट करा है ये नियर अबाउट क्या होता है, सेम होता है, पर इसकी जो थ्योरी है थोड़ी सी स्लाइड डिफरेंट होती है। तो वो थ्योरी आपको इस स्लाइड में दी हुई है, इसको स्टडी करना आपका क्या है, होमवर्क है। और अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है सो यहाँ से आप डायरेक्ट मैटर क्या कर सकते हैं, रिटर्न कर सकते हैं। नाउ आई गेस आपको माया एंड अविद्या और माया पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा।
Now let us understand views of Shankaracharya on world. अब जैसा कि आपने अभी तक का सेशन समझा है, यू मस्ट बी थिंकिंग कि अकॉर्डिंग टू Shankaracharya वर्ल्ड क्या है, सिर्फ और सिर्फ एक इल्यूजन है। But let me tell you, it is not the case. According to Shankaracharya world क्या है, तो वर्ल्ड जो है इट इज रिलेटिवली रियल, मतलब इसकी क्या है, इसकी व्यावहारिक सत्ता है। I guess आपको सेशन की स्टार्टिंग में मैंने ऑर्डर्स ऑफ रियलिटी क्लियर किया था, सत्ता के स्तर क्लियर किया था। तो उसके अकॉर्डिंग Shankaracharya यहाँ कह रहे हैं कि जो प्रतिभासिक सत्ता है उसके कंपैरेटिवली वर्ल्ड क्या है, रियल है। बट अल्टीमेट रियलिटी क्या है, तो अल्टीमेट रियलिटी जो है वो ब्रह्म है, क्योंकि उसकी क्या है, उसकी परमार्थिक सत्ता है। बट इतना डेप्थ नॉलेज जो है वो किसी भी पर्सन को या किसी को भी सिर्फ तभी अचीव हो सकता है जब किसी पर्सन को क्या मिल जाए, जब किसी आत्म को क्या मिल जाए, अल्टीमेट नॉलेज ऑफ ब्रह्म मिल जाए, यानी कि ब्रह्म ज्ञान जो है अचीव हो जाए। सो, हम ये कह सकते हैं कि एक्चुअल में वर्ल्ड क्या है, ये जगत क्या है। So it is the product of Maya और अविद्या। I guess माया अविद्या अब आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। What happens because of Maya, जो अनचेंजिंग ब्रह्म है वो अपीयर होता है किसके फॉर्म में, वो वर्ल्ड के फॉर्म में अपीयर होता है with the help of power of Brahma, that is Maya. तो जो हम समझ चुके हैं अभी तक कि ये वर्ल्ड जो है इसका क्या होता है, ब्रह्म के ऊपर सुपर इम्पोजिशन होता है ड्यू टू अविद्या, इग्नोरेंस और माया। और इसको किस थ्योरी से अद्वैतिन्स क्लियर करते हैं, सो I guess ये भी हमने क्लियर कर लिया है। इसको वो विवर्तवाद की थ्योरी से क्या करते हैं, क्लियर करते हैं, जिसमें माया जो है वो एक इफेक्ट प्रोड्यूस करती है without undergoing any change. I guess ये सब बातें तो आपको क्लियर हो गई होंगी। बट यहां से एग्जाम में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बनता है, दैट इज व्हाट इज पंजीकरण, ग्रॉसिफिकेशन, पंजीकरण क्या होता है। सो, ये क्वेश्चन भी Shankaracharya से आपसे एक बार पूछा जा सकता है और उसके लिए जो थ्योरी रिक्वायर्ड रहेगी वो आपके सामने है, जो आप वीडियो को पॉज करके यहां से ले सकते हैं। बट एज आई नो ये थ्योरी जो है मैक्सिमम स्टूडेंट्स को क्लियर नहीं होती है, तो इसके लिए आपको कुछ टर्मिनोलॉजीज क्लियर करनी होगी, जैसे फर्स्ट थ्री बॉडी टाइप्स, इसके बाद सेकंड थ्री गुणास, इसके अलावा फाइव सटल एंड जो हम एलिमेंट्स जानते हैं वो वाले ग्रॉस एलिमेंट्स। ये तीन टर्मिनोलॉजीज आपको जब क्लियर होंगी तभी आप पंजीकरण को अंडरस्टैंड कर पाएंगे। सो, सबसे पहले समझिए, ये जो बॉडी है इससे आप क्या कर रहे हैं, इस फिजिकल वर्ल्ड से जुड़े हुए हैं। इस फिजिकल बॉडी जो है, इस मटेरियल बॉडी के जरिए आप इस वर्ल्ड से क्या है, कनेक्टेड है, और वर्ल्ड में जो कुछ भी हो रहा है उसको आप क्या कर रहे हैं, एक्सपीरियंस कर पा रहे हैं। तो ये जो बॉडी है जिससे आप इस वर्ल्ड से कनेक्टेड है उसे हम क्या कहते हैं, तो उसे हम ग्रॉस बॉडी कहते हैं। बट ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये जो आपकी ग्रॉस बॉडी है दैट इज दिस, ये भले ही आपको इस वर्ल्ड से कनेक्ट कर रही है, but there must be some controller. कोई ना कोई क्या कर रहा होगा, इसको कंट्रोल कर रहा होगा, तो जिसके जरिए आप क्या हो, चल रहे हो वगैरह सब कर रहे हो। तो ये जो बॉडी आपको कंट्रोल कर रही है ये एक्चुअली क्या है, तो ये जो है ये सटल बॉडी है, जो क्या होती है, इस बॉडी के ऊपर होती है, जो आपको इस डायग्राम से क्लियर हो रहा होगा। इसी तरह से ब्रह्म के जरिए क्या हुआ है, हमारी ये बॉडी जो है फॉर्मेशन में आई है, बट इसका कुछ ना कुछ क्या होगा, कारण होगा, रीजन होगा। तो वो कारण रीजन क्या होता है, तो कॉजल बॉडी होती है। सबसे पहले मतलब क्या फॉर्म हुई, कॉजल बॉडी। कॉजल बॉडी के बाद क्या फॉर्म हुई, सटल बॉडी। और सटल बॉडी के बाद क्या फॉर्म हुई, स्थूल देह यानी कि फिजिकल बॉडी। तो ये तीनों क्या होते हैं, बॉडी टाइप्स होते हैं, जिसमें क्या क्या नाम है, ग्रॉस, सटल और थर्ड जो है वो हो गया कॉजल बॉडी। ठीक है, कॉज यानी कि रीजन, कारण। अब इसके अलावा इसके अलावा अगर हम बात करें एलिमेंट्स की, सो I guess आप सबको पता होगा पांच एलिमेंट्स, पंचभूता कौन कौन से होते हैं, तो space, air, fire, water, earth, ये क्या है, फाइव एलिमेंट्स है। बट जब हम Shankaracharya की बात करते हैं तो ये चार्वाक से बहुत ज्यादा डिफरेंट जाते हैं। ये कहते हैं कि ये जो पांच एलिमेंट्स हैं जिनसे आप क्या करते हैं, अलग अलग इनके गुणास देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अर्थ में क्या होती है, तो स्मेल होती है। वाटर में क्या होता है, तो टेस्ट होता है। फायर में क्या होता है, फॉर्म होता है, कलर होता है वगैरह। एयर जो है उसमें क्या होता है, तो उसमें जो है हमें क्या बोलते हैं, टच मिलता है। स्पेस जो है उसमें क्या होता है, तो साउंड होता है। बट एक्चुअल में जो रियल पंचभूत रहते हैं उनमें ये गुण नहीं होते हैं। रियल पंचभूत सर, तो रियल का मतलब मेरा ये है कि एक्चुअली अर्थ जो है उसमें क्या है, अदर चीजें भी क्या है, मिक्स है। उसमें स्पेस, एयर, फायर, वाटर, ये सब भी क्या है, मिक्स है, जिसके बाद उसमें स्मेल आती है। सर कुछ समझ नहीं आ रहा। सो देखिए, ट्राई टू अंडरस्टैंड, जैसे मैं फायर की बात करता हूं तो जब हम केमिस्ट्री पढ़ते हैं तो हमें पता है आग कब लगती है, जब ऑक्सीजन की प्रेजेंस हो। अब मुझे बताइए ऑक्सीजन क्या है, तो ऑक्सीजन डेफिनेटली क्या है, एयर है। सो इस तरीके से जो Shankaracharya है वो ये कहते हैं कि जो हमारे पंचभूत होते हैं वो असल में शुरू में क्या होते हैं, फाइव सटल एलिमेंट्स होते हैं। ये जो फाइव सटल एलिमेंट्स होते हैं ये इनका क्या होता है, प्योर फॉर्म होता है, जिसमें इनमें जो है ये पांच गुणास जो हम बोल रहे हैं नहीं होते हैं, एट्रीब्यूट्स नहीं होते हैं। बट यही पांचों क्या करते हैं, जब आपस में मिक्स होते हैं तो ये क्या बन जाते हैं, ये ग्रॉस एलिमेंट्स बन जाते हैं, जिनमें जो पांच गुण मैंने आपको बताए वो सारे गुण जो हैं प्रेजेंट होते हैं। अब now you must be thinking कि सर फिर ये फाइव सटल एलिमेंट्स में क्या होता है, तो देखिए इनमें तीन गुणास होते हैं, that is sattva, rajas and tamas. Sattva, rajas and tamas, sir what are this? तो देखिए इतना डिटेल तो हमें नहीं जाना है, बट मैं आपको शॉर्ट में क्लियर कर देता हूं। Sattva, it is the guna of purity. अगर कोई भी पर्सन लिबरेशन अचीव करना चाहता है तो उसे क्या होगा, सत्वा गुण जो है उसमें ज्यादा होना चाहिए। Because the thing is कि अगर कोई पर्सन की हम बात करें तो उसमें ये तीनों गुण होते हैं, सत्व, राजस और तमस। और हर पर्सन में क्या होता है, कोई गुण एक्सेस में होता है और दूसरा कम होता है। तो ये जो सत्व गुण है ये किसमें एक्सेस में होता है, जिसमें आपको सेटिस्फैक्शन या संतोष देखने को मिलता है जिस पर्सन में। As compare to this rajas, it is the guna of activity और you can say इसमें अटैचमेंट वगैरह रहता है। What I am trying to say कि जैसे अगर कोई पर्सन बहुत कॉम्पिटिटिव है, जो किसी भी चीज को करने के पहले उसमें अपना एडवांटेज देखता है, अपना बेनिफिट देखता है, सो it means उसके में क्या ज्यादा है, उसमें रजस ज्यादा है। मतलब he knows what is right and what is wrong, but still वो किसकी तरफ फोकस्ड है, अपने बेनिफिट की तरफ फोकस्ड है। तो उसमें सत्वा और तमस की जगह क्या ज्यादा है, रजस जो है वो ज्यादा है। एंड इन दोनों से डिफरेंट थर्ड गुण क्या होता है, तमस, that is the guna of darkness. Darkness यानी कि यहां पर इंप्योरिटी का इसको गुणा कहा जाता है, because जिनमें तमस ज्यादा होता है उन्हें सही गलत का कोई आइडिया ही नहीं होता है, वो हमेशा डार्कनेस में रहते हैं और वो नहीं जानते whatever they are doing is it right और रॉन्ग। तो ये जो फाइव सटल एलिमेंट्स होते हैं ये किससे बनते हैं, तो ये सत्व, राजस और तमस तीनों गुणा से बनते हैं। और फिर इनसे ग्रॉस एलिमेंट्स कैसे फॉर्म होते हैं, टू ट्राई टू अंडरस्टैंड, बड़ी केयरफुली लिसन करिए, मैं आपको पंचीकरण एक्सप्लेन कर रहा हूं कि फाइव सटल एलिमेंट्स से फाइव ग्रॉस एलिमेंट्स कैसे फॉर्म होते हैं। तो ये जो सटल एलिमेंट्स है एक्चुअली में ये क्या होते हैं, पहले दो इक्वल पार्ट्स में टूट जाते हैं, ठीक है।
ये देखिए, फिर ये जब दो इक्वल पार्ट्स में ब्रेक हो जाते हैं तो ये क्या हो जाएंगे, डेफिनेटली one by two, one by two, one by two और वन बाय टू। और ये जो इसके ऊपर का पार्ट बचा है वन बाय टू, इसके क्या हो जाते हैं, चार इक्वल पार्टीशंस हो जाते हैं, जो कि क्या हो जाते हैं one by eight, one by eight, one by eight और वन बाय एट। तो सपोज ये वन बाय टू वाला क्या है, ये वाला हम मान लेते हैं स्पेस है। तो ये जो स्पेस है वन बाय टू, इसके फिर इसके अलावा चार पार्टीशन है one by eight, one by eight वाले, तो ये क्या होंगे, ये अदर फोर एलिमेंट्स के साथ क्या होंगे, मिक्स हो जाएंगे। तो इस तरीके से अब ये चीज जो मैं आपको बता रहा हूं थोड़ी स्लाइड टफ आपको होगी अंडरस्टैंड करने के लिए। तो यहां पे आप इस स्लाइड में देख सकते हैं कि पांच सटल एलिमेंट्स क्या है, तन्मात्र है। ये तन्मात्र जो है ये क्या हो गए, सबसे पहले हाफ हाफ हो गए। अब ये हाफ क्या है, ये खुद का है, जैसे स्पेस का हाफ, एयर का हाफ, फायर का हाफ, वाटर का हाफ, अर्थ का हाफ। फिर इनमें क्या है, इनमें अदर एलिमेंट्स के जो वन बाय एट पार्ट्स हैं वो क्या हो गए, मिक्स हो गए। और इससे फिर क्या बनते हैं, इससे ग्रॉस एलिमेंट्स बनते हैं जो कि हमारे प्रेजेंट वाले पंचभूतास है, जिनमें हम फाइव गुणास जो है देखते हैं। ये प्रोसेस जो है, ये प्रोसेस क्या कहलाता है, तो ये प्रोसेस ग्रॉसिफिकेशन यानी कि पंचीकरण जो है कहलाता है, जो कि आपको यहां से यहां तक रिटर्न दिया है। और इस पंचीकरण के पहले क्या होता है, तो इसके पहले नॉन ग्रासिफिकेशन यानी कि अपंचीकरण होता है, जिसमें सटल बॉडी और सटल यूनिवर्स का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। एग्जाम में आपसे प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ जगत जैसा टिपिकल क्वेश्चन तो नहीं आना चाहिए, आपसे पंचीकरण जो है वो पूछा जा सकता है। एंड I guess आपको काफी अच्छे से अब क्लियर हो गया होगा कि जगत जो है वो Shankaracharya के व्यू में क्या है। Now let us understand views of Shankaracharya on Jeev. What is Jeev? So Jeev is attachment of body. Sir, attachment of body. So if I explain this to you, so sometimes we say I am fat or I am thin, I am young, I am old, I am beautiful, I am Chirag, I am Rohit, I am Mohit. So जब भी हम अपने आप को अपनी बॉडी से जोड़ लेते हैं, so it creates a bondage. और इस तरह का जो बाउंड सोल होता है उसी को क्या कहा जाता है, जीव कहा जाता है। So what Shankaracharya is trying to say कि जब कोई अपने आप को किससे एसोसिएट कर लेता है, अपने कर्मा से एसोसिएट कर लेता है, तो जो भी हम कर्म करते हैं उसके क्या मिलते हैं, हमें फ्रूट्स मिलते हैं। ये जो फ्रूट्स ऑफ कर्मा है ये हमें इस प्रेजेंट लाइफ में मिल सकते हैं या हमारी जो आने वाली लाइफ्स हैं, जो हमारा रीबर्थ है उसमें मिल सकते हैं। और इनमें फ्रूट्स के तौर पे हम क्या करते हैं, प्लेजर या पेन जो है एक्सपीरियंस करते हैं। जब हम अपने आप को, अपने सेल्फ को किससे जोड़ लेते हैं, माइंड, बॉडी, इंटेलेक्ट और ईगो से जोड़ लेते हैं। तो जो हमने लास्ट सेशन में समझा था कि चार्वाक जिसको डिनाई कर रहे हैं थ्योरी ऑफ कर्मा को, उसी को यहाँ पर Shankaracharya क्या कहते हैं, यहाँ पर Shankaracharya उसको जीव कहते हैं, ठीक है। तो जीव क्या होता है, वो होता है जो एक बॉडी से दूसरी बॉडी ट्रैवल करता है और जो ट्रैप्ड रहता है किसमें, साइकिल ऑफ बर्थ और डेथ में। इसके अलावा अद्वैत जो है वो क्या कहते हैं जीव को, ब्रह्म कॉन्शियसनेस जो होती है, मतलब जो प्योर कॉन्शियसनेस जो होती है वो जब माइंड में रिफ्लेक्ट होती है तो उसी को हम क्या कहते हैं, जीव कहते हैं। अब माइंड क्या है, तो देखिए माइंड जो है ये माया का एक प्रोडक्ट है। अब क्योंकि ये माया का प्रोडक्ट है तो इसलिए इसकी क्वालिटी क्या है, इंफीरियर है। इसी तरह से जीव जो है क्योंकि वो माइंड से जुड़ा हुआ है तो इसके भी जो एट्रीब्यूट्स है, गुणाज है, वो क्या होंगे, इंफीरियर होंगे। इसीलिए जीव जो है वो ब्रह्म की तरह अनलिमिटेड नहीं होता है। It is limited in knowledge, power and located in a place. मतलब जो ब्रह्म है वो जिस तरह से ओमनीपोटेंट, ओमनीसिएंट है, उस तरीके से जीव जो है उसकी क्वालिटीज नहीं होती है। बट स्टिल जीव को क्या कहा जाता है, it is also said to be without a beginning. मतलब जीव कब आया इसकी भी हमें कोई नॉलेज नहीं है, जस्ट लाइक ब्रह्म, माया एंड ईश्वर। ओके, अब इसके बाद जीव की अगर मैं और आपको डिस्क्रिप्शन दूं तो जीव is many constituting three bodies. I guess हमने अभी क्लियर करा है कि जीव जो होता है उसमें तीन बॉडीज होती हैं, that is subtle body, causal body और स्थूल देह यानी कि फिजिकल बॉडी। सबसे पहले कॉजल बॉडी, फिर सटल बॉडी और लास्ट में हमारी फिजिकल बॉडी। अगर मैं इन तीनों की बात करूं तो I guess मैंने आपको ये भी क्लियर करा है, कॉजल बॉडी कारण जिससे हम जीव के तौर पे फॉर्म हुए हैं, ग्रॉस बॉडी यानी कि ये बॉडी जो आप मेरी देख रहे हैं, जिसमें क्या करते हैं, जिससे मैं सारे के सारी चीजें क्या कर रहा हूं, एक्सपीरियंस कर रहा हूं, which is the home of experiences, ठीक है। और सटल बॉडी जो मेरी इस बॉडी के ऊपर क्या है, कवर है, जो क्या कर रही है, which is serving as the means of experience, ठीक है। अब इसके अलावा कोई भी जो जीव होता है वो अंडरगो जाता है थ्री स्टेट्स ऑफ एक्सपीरियंसेस से। I guess ये तो हम सब अपनी डे टू डे लाइफ में देखते हैं। One is waking, second is dream और third is deep sleep. Sir पर इसका मतलब क्या है? सो देखिए, अगर मैं अपनी कॉन्शियसनेस की बात करूं, सो अभी हम क्या है, अभी आप और मैं अवेक है, तो हमारी कॉन्शियसनेस क्या है, काफ़ी ज़्यादा वर्क कर रही है। मतलब हम काफ़ी ज़्यादा चीज़ों को अंडरस्टैंड कर रहे हैं, काफ़ी अच्छे से हम अपने आसपास के सराउंडिंग्स का नॉलेज ले रहे हैं। बट वहीं जब हम ड्रीम में होते हैं तब हमारे बॉडी के कई पार्ट्स क्या होते हैं, काम नहीं करते हैं, बिकॉज हमारी कॉन्शियसनेस जो है वो भी क्या होती है, उसका भी जो काम है थोड़ा कम हो जाता है। सो ड्रीम में हम ज़्यादा नॉलेज नहीं ले पाते हैं। बट वहीं जब हम डीप स्लीप में चले जाते हैं तब हम ड्रीम भी नहीं देख रहे होते हैं, तब हमारी कॉन्शियसनेस क्या होती है और भी ज़्यादा इनएक्टिव हो जाती है और हम जो है अपने आसपास के सराउंडिंग से काफ़ी ज़्यादा क्या हो जाते हैं, अननोन हो जाते हैं। तो ये क्या होती है, जीव की थ्री स्टेट होती है। अब जैसा कि हमने समझा जीव क्या है, जीव जो है अपने वेरियस कॉन्स्टिट्यूएंट से एक डूअर भी है और एक रीपर भी है। मतलब वो पहले कर्मा करता है और फिर उसके बाद अपने एक्शन के फ्रूट्स जो है लेता है। इस तरीके से जीव क्या है, कर्मा से बाउंडेड है। But if we talk about exams, तो एग्जाम्स में कहीं ना कहीं आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में भी देखा होगा कि जो थ्योरीज हैं वो ज़्यादा पूछी जाती हैं एज कंपेयर टू व्यूज। तो जीव को एक्सप्लेन करने वाले जो थ्योरीज है वो है प्रतिबिंबवाद और अवच्छेदवाद, that is theory of reflection और थ्योरी ऑफ लिमिटेशन। सो इनके एग्जाम में आने के जो चांसेस हैं कंपेरेटिवली थोड़े क्या हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। अब व्हाट इज दिस, तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रतिबिंबवाद की, that is theory of reflection की। सो, इस थ्योरी के अकॉर्डिंग जीव क्या है, it is the reflection of pure consciousness in avidya. Sir complete bouncer. So इसको मैं आपको इस स्लाइड से क्लियर करता हूं। देखिए यहां पर अब ये क्या है, I guess we all know it is sun. तो आप इसको क्या मान लीजिए, इसको आप सेल्फ मान लीजिए, इसको आप प्योर कॉन्शियसनेस मान लीजिए, इसको आप प्योर आत्मा मान लीजिए विच इज प्रेजेंट एवरीवेयर। अब इसी का हमें क्या दिखता है, इसी का हमें वाटर में क्या दिखता है, रिफ्लेक्शन दिखता है। तो ये जो रिफ्लेक्शन हमें दिख रहा है इसी को हम क्या कहेंगे, इसी को हम कहेंगे जीवा। तो ये जो रिफ्लेक्शन है ये क्या है, जीवा है। अब डेफिनेटली ये आपको किस में दिख रहा है, ये आपको वाटर में दिख रहा है। सो, ये वाटर एक्चुअली में क्या है, तो ये वाटर जो है ये अविद्या है और माया है। सर एसोसिएशन तो समझ में आ गया बट बात समझ नहीं आई। सो ट्राई टू अंडरस्टैंड, जैसे हम वाटर की बात करें, सो वाटर क्या होता है, अलग-अलग तरीके का होता है। कोई वाटर थोड़ा साफ होगा, कोई वाटर जो है अनटाइडी होगा। जो साफ होगा उसमें जो इमेज है वो ज़्यादा क्लियर होगी, जो अनटाइडी होगा उसमें इमेज क्या है, अनक्लियर होगी। तो जो जीव है वो क्या है, इस प्योर कॉन्शियसनेस का क्या है, यानी सन का क्या है, रिफ्लेक्शन है। किसमें, वाटर यानी कि अविद्या माया में। ठीक है, I guess आपको प्रतिबिंब बात जो है काफी हद तक क्लियर हो गया होगा। अब इसको ऐसे समझिए, जैसे ही ये वाटर क्या कर दिया जाएगा, रिमूव कर दिया जाएगा। सो, मुझे बताइए ये रिफ्लेक्शन भी क्या होगा, ये भी क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। अब यहां पर वाटर रिमूव करने का मतलब मैं किसको रिमूव करने की बात कर रहा हूं, अविद्या माया को रिमूव करने की बात कर रहा हूं। तो वैसे ही क्या होगा, ये जीव जो है ये किसमें समा जाएगा वापस से, ये जीव जो है अपने सेल्फ में, प्योर कॉन्शियसनेस में, ब्रह्म में, गॉड में क्या हो जाएगा, गॉड आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए बोल रहा हूं मैं, ब्रह्म में, गॉड में क्या हो जाएगा, समा जाएगा। और इसको आप इन अ वे कह सकते हैं, आप लिबरेट हो जाएंगे, आपको मोक्ष जो है वो मिल जाएगा। अब लेकिन ये प्रतिबिंबवाद जो है ये भी आपको ज्यादा अच्छे से क्लियर होगा when I will explain it to you अवच्छेदवाद। अवच्छेदवाद यानी कि थ्योरी ऑफ लिमिटेशन। अब ये बड़ी ही सही है। इसके अकॉर्डिंग जीव क्या है, it is pure consciousness limited by avidya। अब इसको समझाने से पहले मैं आपको एक प्रैक्टिकल चीज एक्सप्लेन करता हूं। I guess आप सब बिलीव करते होंगे कि हमारी फिजिकल बॉडी के अंदर क्या है, आत्मा है। अब जैसे ही हमारी डेथ होगी, हमारी बॉडी से ये आत्मा क्या होगी, ये लिबरेट हो जाएगी। और फिर हम कहते हैं कि ये जो आत्मा है ये हो सकता है कि वापस से जाकर किसमें मिल जाए, गॉड में या ब्रह्म में जाके मिल जाए, जिससे ये निकलकर हम सबकी बॉडी में आई है। इसी तरह की बात करता है अवच्छेदवाद। अब ये क्या कहता है, जो सन है ये क्या है, ये तो सेल्फ है, प्योर कॉन्शियसनेस है या ब्रह्म है। अब इसी का क्या होता है, इसी को जब हम देखते हैं किसमें, ये एक पर्टिकुलर पॉट में देखते हैं। तो अब इस पॉट में क्या हो रहा है, इस पॉट में इसको लिमिट कर दिया गया है। अब जो रिफ्लेक्शन है वो कहाँ नजर आएगा, सिर्फ इस पॉट में ही नजर आएगा। तो प्योर कॉन्शियसनेस को किसने लिमिट कर लिया है, प्योर कॉन्शियसनेस को एक पर्टिकुलर स्पेस ने, अविद्या ने, माया ने लिमिट कर लिया है। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, like the space limited by a pot. ठीक है, तो यहां पर मैं क्या कहना चाह रहा हूं, सन क्या है, सन जो है वो सेल्फ है, प्योर कॉन्शियसनेस है, ब्रह्म है। ये जो पॉट है, ये पॉट क्या है, ये पॉट जो है यही अविद्या है, माया है। इसके अंदर हमें क्या दिख रहा है, इसके अंदर हमें ये जो दिख रहा है ये क्या है, जीव है। अब जैसे आप इस पॉट को तोड़ दोगे क्या होगा, डेफिनेटली इसमें से जीव जो है खत्म हो जाएगा। और वो खत्म नहीं होगा, वो एक्चुअली किसमें चला जाएगा, वो वापस से उसी सेल्फ में चला जाएगा, उसी ब्रह्म में चला जाएगा जहां से वो आया था। सो इस तरीके से प्रतिबिंबवाद और अवच्छेदवाद, इन दोनों मेन थ्योरीज से जो अद्वैत वेदांती है वो क्या करते हैं, जीव को क्लियर करते हैं। ये एक और डायग्राम है जो अवच्छेदवाद को शो करता है, जिसमें आप देख सकते हैं जीव क्या है, ईश्वर क्या है, माया क्या है और अविद्या क्या है। ठीक है, तो इसको आप केयरफुली बहुत ही शार्पली ऑब्जर्व कीजिए, आपको इसमें बहुत ज्यादा डेप्थ जो है वो दिखेगी। अब I guess आपको पूरा जीव जो है अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब ये जो जीव है इन थ्योरीज को किसने एक्सेप्ट करा है, तो शंकर ने एक्सेप्ट करा है। और कैसे एक्सेप्ट करा है तो वो मैं आपको ऑलरेडी क्लियर कर चुका हूं, बट आप यहां पर एक रीडिंग कर सकते हैं, उससे आपको भी चीजें क्या होंगी, क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी। नाउ आई गेस जीव जो है आपको कंप्लीटली क्लियर हो गया होगा। सो स्टूडेंट्स, अगर मैं अभी तक के हमारे सेशन की बात करूं, सो अब हम Shankaracharya का एपिस्टेमोलॉजी, उनका इंट्रोडक्शन और उनका मेटाफिजिक्स तीनों फिनिश कर चुके हैं। और अब इस सेशन में हमें सिर्फ दो चीज़ें और क्लियर करना है। एक, द सेवन अनुपत्तिस चार्जेस एंड इसके अलावा Shankaracharya के ethics, that is ultimate goal of life, that is Shankaracharya के व्यूज ऑन मोक्षा लिबरेशन। अब अनुपपत्ति चार्जेस ये क्या है? सो ट्राई टू अंडरस्टैंड, जब भी कोई फिलोसोफर या फिर दार्शनिक अपने व्यूज देता है तो उनका क्या होता है, कहीं ना कहीं क्रिटिसिज्म होता है। इसी तरह से जो Shankaracharya है उनका भी क्या हुआ है, स्ट्रॉन्ग क्रिटिसिज्म हुआ है। और इनके जिस फिलॉसफी का हम कह सकते हैं या फिर इनकी जिस थ्योरी का सबसे ज्यादा क्रिटिसिज्म हुआ है वो है रामानुज के द्वारा इनकी डॉक्ट्रिन ऑफ माया का। बिकॉज रामानुज के अकॉर्डिंग माया क्या है, तो Maya is a real power of God. ये कोई मिस्टीरियस पावर नहीं है, ये गॉड की रियल पावर है। और इससे जो हमारा क्रिएशन हुआ है ये भी क्या है, कंप्लीटली रियल है और ये उतना ही रियल है जितना कि गॉड। पर डेफिनेटली जब ये इतना बड़ा क्रिटिसिज्म कर रहे हैं सो इनको क्या करना होगा, रीजंस देने होंगे, लॉजिक्स देने होंगे। तो इसके लिए ये क्या देते हैं, मायावाद के अगेंस्ट सेवन क्रिटिकल पॉइंट्स देते हैं। और ये सेवन क्रिटिकल पॉइंट्स ही क्या कहलाते हैं, अनुपपत्ति। अब ये अनुपपत्ति का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है, इसका मतलब होता है, अगर मैं आपको शुद्ध हिंदी में बताऊं, असिद्धि, मतलब जिसका क्या नहीं है, प्रूफ नहीं है। तो ये सेवन पॉइंट्स हम चलिए वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूं आश्रयानुपत्ति। अब आश्रयानुपत्ति ये क्या है? सो देखिए, जो भी वर्ड मैंने ब्लैक कलर से हाईलाइट किया है वो वर्ड असल में क्या है, कहीं ना कहीं इस वर्ड का ही क्या है, मीनिंग है। तो देखिए, ये जो पहला चार्ज है रामानुज का, it is about the support of Maya और I must say locus आश्रफ ऑफ माया। तो यहां पर रामानुज कहते हैं कि माया का क्या होना चाहिए, कुछ ना कुछ लोकस होना चाहिए, आश्रय होना चाहिए, it should have a place to reside. But यहां पे रामानुज कहते हैं कि ये ब्रह्म में नहीं रह सकती, it can not reside in Brahma, क्योंकि माया क्या है, ये कहीं ना कहीं अविद्या, इग्नोरेंस है। और अगर ये माया ब्रह्म में रिसाइड कर रही है, इट वुड मीन कि जो इग्नोरेंस है वो किस में रिसाइड कर रहा है, नॉलेज में रिसाइड कर रहा है, जो कि क्या हो जाएगा, कॉन्ट्राडिक्शन हो जाएगा।
Other than this, nor can Maya reside in the finite self. Try to understand, यहाँ पे इंडिविजुअल सेल्फ नहीं लिखा है, यहाँ पे लिखा है फाइनाइट सेल्फ, यानी कि हम, माया हम में भी नहीं रिसाइड कर सकती, बिकॉज हम क्या है, हम तो सेल्फ माया की ही क्या है, क्रिएशन है, तो हम में माया रिसाइड नहीं कर सकती। इस तरह से माया का क्या नहीं है, कोई लोकस ही नहीं है। नेक्स्ट चार्ज की अगर मैं बात करूं तो इट इज तिरोधानुपत्ति। अब this charge is about the concealment of Brahma by Maya. Conceal, I guess आपको ये वर्ड माया में मैंने क्लियर करा है, किसी चीज को हाइड करना। तो शंकर जो है वो अपने वेदांत में कहते हैं कि माया क्या करती है, it conceal the real nature of Brahma and projects the very world in its place, जो कि अनरियल है। बट यहां पर रामानुज जो है इस स्टेटमेंट के मीनिंग को ही क्या कर देते हैं, क्वेश्चन कर देते हैं। वो यहां पर ये कहते हैं कि ब्रह्म क्या है, ब्रह्म तो सेल्फ कॉन्शियस है, वो तो क्या है, सेल्फ न्यूमिनस है, ब्रह्म क्या है, प्योर कॉन्शियसनेस है। सो, उनका कहना है कि जब माया इग्नोरेंस है, अविद्या है, सो इग्नोरेंस अविद्या आखिर कैसे ब्रह्म जो कि प्योर कॉन्शियसनेस है उसको क्या कर सकती, कंसील कर सकती, हाइड कर सकती है। इस तरह से वो क्या कहते हैं, इस बात को डिनाई कर देते हैं अपने इस चार्ज में। थर्ड इज स्वरूपानुपत्ति। अब ये जो ऑब्जेक्शन है, ये ऑब्जेक्शन ये कहता है कि हमें क्या नहीं हो सकता, जो माया है उसका कोई डेफिनेट नॉलेज नहीं हो सकता। ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर हम माया को कहते हैं क्या, पॉजिटिव, तो हमने अविद्या को क्या कहा है, नेगेटिव कहा है। तो जब माया पॉजिटिव है और अविद्या नेगेटिव है तो इन दोनों का मीनिंग क्या नहीं हो सकता, सेम नहीं हो सकता। जबकि Shankaracharya माया और अविद्या को कहीं ना कहीं क्या बताते हैं, सेम बताते हैं। अगेन वो कहते हैं कि अगर हम माया को कह दे नेगेटिव तो ये क्या नहीं कर सकती, जो हमारा वर्ल्ड ऑफ अपीयरेंस है in which we are living, ये उसको क्या नहीं कर सकती, राइज नहीं कर सकती, क्योंकि वर्ल्ड क्या है, एक पॉजिटिव एंटिटी है, एक पॉजिटिव एक्टिविटी है ये, जिसमें हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कि अगर माया को नेगेटिव मान लेते हैं तो उससे एक पॉजिटिव वर्ल्ड जो है वो क्रिएट नहीं हो सकता। और अगर हम माया को पॉजिटिव और नेगेटिव वो दोनों बोल देते हैं तो ये तो क्या है, ये तो एक शीयर कॉन्ट्राडिक्शन है। एंड इसका रिवर्स अगर हम कहते हैं कि माया ना तो पॉजिटिव है ना तो नेगेटिव है, तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर जो लॉजिक है उसको ही हम कंप्लीटली क्या कर दे रहे हैं, डिनाई कर दे रहे थे। तो ये क्या है, ये रामानुज का थर्ड चार्ज है। अब उसके फोर्थ चार्ज पर अगर हम बात करें, सो that is अनिर्वचनीयत्व अनुपपत्ति। इस चार्ज में जो रामानुज है वो शंकर के व्यू में जो कॉन्ट्राडिक्शन है उसको फ्रंट में लाते हैं। तो ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये वाला तो मेरा फेवरेट है बिकॉज यहां पर वो कहते हैं कि माया जो है उसे क्या कहा गया है, उसे जो है इन, उसे इनडिस्क्राइबेबल कहा गया है, उसे इनडिफाइनेबल कहा गया है। पर ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर आप कह रहे हो कि माया अनिर्वचनीय है, ये रामानुज के व्यूज है, मेरे नहीं है, माया अनिर्वचनीय है, सो आप कैसे उसको डिस्क्राइब कर सकते हो इनडिस्क्राइबेबल से? मतलब this he is trying to say, जिस चीज के बारे में आप कुछ नहीं कह सकते उसके बारे में हाउ कैन यू से कि ये इनडिस्क्राइबेबल है। ये क्या है? ये sheer कॉन्ट्राडिक्शन है। और इसी को और डेप्थ में रामानुज क्लियर करते हैं कि माया को इनडिस्क्राइबेबल यानी अनिर्वचनीय इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये दो कैटेगरीज में नहीं आता, ना तो ये रियल है और ना ही ये अनरियल है। बट रामानुज कहते हैं कि रियलिटी और अनरियलिटी ये तो क्या है, दो एक्सक्लूसिव कैटेगरीज है। अगर मैं फिलोसॉफी के और डेप्थ में जाऊं, फॉर एग्जांपल मैं आपसे कहूं खरगोश के सींग, what are this, are they real और अनरियल? डेफिनेटली आप कहेंगे ये अनरियल है। तो या फिर मैं कहूं खरगोश के कान, सो या फिर गाय के सींग, तो ये क्या है, ये रियल है। तो रामानुज कहते हैं रियल और अनरियल ये दोनों एक्सक्लूसिव कैटेगरीज है, इनके अलावा कोई थर्ड कैटेगरी हो ही नहीं सकती। तो इस तरह से जो माया को अनिर्वचनीय कहा जाता है उसकी रामानुज क्या कर देते हैं, असिद्धि कर देते हैं, उसको क्या करते हैं, गलत बोल देते हैं। इसके बाद इनका नेक्स्ट चार्ज है प्रमाणुपपत्ति। मतलब यहां पर रामानुज जो है वो ये कहते हैं कि हमारे पास क्या नहीं है, कोई वैलिड मींस ऑफ नॉलेज नहीं है जिससे हमें क्या मिल सके, माया का नॉलेज मिल सके। I guess आपको क्लियर होगा, हमने जो है चार प्रमाणों को बेसिकली समझा है, जहां जिनके नाम अगर मैं बात करूं तो परसेप्शन, इन्फ्रेंस, कंपैरिजन और टेस्टिमनी। तो वो कहते हैं माया को हम क्या नहीं कर सकते, परसीव नहीं कर सकते, क्योंकि माया ना तो कोई एंटिटी है और ना ही नॉन एंटिटी है, तो हम माया को परसीव नहीं कर सकते। हम माया का इन्फर भी नहीं कर सकते, हम माया का अनुमान भी नहीं लगा सकते, बिकॉज फॉर अनुमान हमें क्या चाहिए, एक मिडिल टर्म चाहिए। आई गेस आपको चार्वाक में याद आ रहा होगा, whatever has smoke has fire. तो कहीं भी अगर हमें आग का अनुमान करना है तो व्हाट वी नीड, हमें उसके लिए जो है स्मोक नामक मिडिल टर्म जो है चाहिए। अब माया में कोई ऐसी मिडिल टर्म भी नहीं है, तो हम इसको इन्फर भी नहीं कर सकते, इसका अनुमान भी नहीं लगा सकते। इसके अलावा अगर हम बात करें स्क्रिप्चुअल अथॉरिटी की, तो जो हमारे स्क्रिप्चर्स हैं, जो शास्त्र है, वो भी माया के बारे में क्या कहते हैं? It is a illusion producing principle. तो इस तरह से जो भी प्रमाण है वो क्या नहीं देते, वो माया के बारे में कोई प्रॉपर आइडिया जो है नहीं देते। सो प्रमाण से भी क्या करते हैं, वो इसकी असिद्धि कर देते हैं। नेक्स्ट चार्ज है उनका निवर्तकानुपत्ति। अब ये चार्ज जो है रामानुज का, it is about the absence of remover of Maya, मतलब माया का कोई रिमूवर नहीं है। अब ट्राई टू अंडरस्टैंड शंकर क्या कहते हैं। शंकर सेज that माया और अविद्या जो है इसको हम रिमूव कर सकते हैं किससे? By the knowledge of unqualified indeterminate Brahma. Try to remember unqualified और इनडिटर्मिनेट, इन वर्ड्स का मतलब क्या है? इनडिटर्मिनेट मतलब निर्गुण और अनक्वालिफाइड यानी कि जिसमें कोई कैरेक्टरिस्टिक्स ना हो, निर्विशेष, ठीक है। अब यहां पर रामानुज कहते हैं, रामानुज आर्ग्यू करते हैं कि ऐसा नॉलेज जो है, अनक्वालिफाइड इनडिटर्मिनेट नॉलेज जो है, वो हम कभी गेन ही नहीं कर सकते, क्योंकि हम तो नॉलेज तो उसी का गेन कर सकते हैं जो क्या हो, डिटर्मिनेट हो, जो क्वालिफाइड हो। What is trying to say, जैसे आप मेरा नॉलेज गेन कर रहे हैं, आप कैसा नॉलेज गेन कर रहे हैं? आप कहेंगे मैं हेल्दी हूँ, मैं क्या कहते हैं बाल्ड हूँ, मतलब मेरे सिर पर बाल नहीं है, मैं सावला हूँ। सो, ये क्या है? ये मेरी क्वालिटीज़ है, ये मेरे कैरेक्टरिस्टिक्स है, या फिर मैं अच्छा पढ़ा रहा हूँ, खराब पढ़ा रहा हूँ, तो ये मेरी क्वालिटीज़, मेरे कैरेक्टरिस्टिक्स है, मेरे गुणाज है, जिससे आप क्या कर रहे हो, मेरा नॉलेज जो है गेन कर रहे हो। बट अगर मुझ में ये कैरेक्टरिस्टिक्स ही नहीं होंगे, कोई गुणाज ही नहीं होंगे, तो आप मेरा कोई नॉलेज गेन नहीं कर सकते। तो जब कोई नॉलेज की ही क्या हो जाएगी, एब्सेंस हो जाएगी, तो ऐसे में माया या अविद्या क्या नहीं करी जा सकती, किसी के भी द्वारा रिमूव जो है नहीं करी जा सकती। Therefore there is no remover of Maya. इनका जो लास्ट चार्ज है वो है निर्वत्यानुपत्ति। अब ये जो चार्ज है यहां पर ये कहते हैं removal of Maya is not at all possible. Try to understand, Maya जो है वो क्या है, वो पॉजिटिव है, भाव रूप है अकॉर्डिंग टू शंकर। बट यहां पर रामानुज कहते हैं कि कोई भी चीज जो क्या है पॉजिटिवली एग्जिस्ट कर रही है वो क्या नहीं करी जा सकती, वो रिमूव नहीं की जा सकती, किससे, नॉलेज से। ट्राई टू अंडरस्टैंड, जो ब्रह्म है उनका नॉलेज कैसा होगा, उनका नॉलेज एब्स्ट्रैक्ट होगा, क्योंकि ब्रह्म कैसे है, निर्गुण है, निराकार है। तो एब्स्ट्रैक्ट नॉलेज जो होगा ब्रह्म का, वो क्या नहीं कर सकता, वो रिमूव नहीं कर सकता किसको, जिसको, जिसका क्या हो, जिसका कॉन्क्रीट क्या है, एग्जिस्टेंस हो। तो इस तरीके से वो कहते हैं रिमूवल ऑफ माया क्या नहीं है, किसी भी तरीके से पॉसिबल नहीं है। इस तरह से जो मायावाद है शंकर का, उसको कंप्लीटली रामानुज क्या कर देते हैं, काफी हद तक कहना चाहिए डिनाई कर देते हैं। So students, now we are coming towards the end of this session. अब इस सेशन में हमें सिर्फ एक चीज और क्लियर करना है, that is Shankara's conception of liberation, moksha. So as we have understood till now, जो इग्नोरेंस होता है, अज्ञान होता है, अविद्या होती है, माया होती है, उसके कारण क्या होता है, जो हमारे सेल्फ का नेचर है और जो not self का नेचर है, वो दोनों क्या हो जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं, जिससे क्या क्रिएट होती है, बॉन्डेज जो है क्रिएट होती है। एंड हम जो, हम जो प्योर कॉन्शियसनेस है, आत्म है, वो अपने आप को जीव जो है अंडरस्टूड करने लग जाता है। बट जैसा कि हम जानते हैं, नेचर ऑफ सेल्फ असल में क्या होता है, ये असल में होता है इटर्नल। इटर्नल मतलब शाश्वत, ठीक है। इमॉर्टल, इमॉर्टल मतलब जिसका ना तो कभी बर्थ हुआ, जिसका ना कभी डेथ होगी, जो हमेशा अलाइव रहेगा। ये प्योर होता है, अनलिमिटेड होता है, ब्लिसफुल यानी कि स्वयं आनंद होता है। इसको हैप्पी होने के लिए किसी और की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। ये हमारे सेल्फ का क्या होता है, नेचर होता है। बट हम इसको किस में मिक्स कर लेते हैं, नेचर ऑफ नॉट सेल्फ में, जो इसका एग्जैक्टली क्या होता है, रिवर्स होता है। तो जब ऐसा होता है तो ऐसे में क्या क्रिएट हो जाती है, बॉन्डेज जो है क्रिएट हो जाती है। यही कहा है किसने, Shankaracharya ने अपनी ब्रह्मसूत्र की इंट्रोडक्टरी कमेंट्री में। अब try to understand liberation moksha की जब हम बात करते हैं तो अलग-अलग स्कूल्स जो है उन्होंने क्या करा है, इसके लिए अलग-अलग रीजंस जो है दिए हैं। फॉर एग्जाम्पल तीन जो है पाथ्स जो है मेनली जो है फॉलो किए जाते हैं फॉर लिबरेशन मोक्षा। ये है कर्म योग, कर्म पथ, दूसरा भक्ति पथ और तीसरा पाथ ऑफ नॉलेज। अब जो शंकर रहे वो क्या करते हैं, जो अद्वैत जो है वो क्या करते हैं, कर्म और भक्ति दोनों को डिनाई कर देते हैं। वो कहते हैं ये मोक्षा के लिए प्रॉपर मीन्स नहीं है, ये मोक्षा को पाने के साधन नहीं है। What they are trying to say, कर्म जो होते हैं वो क्या होते हैं, इनफाइनाइट होते हैं, ये तो लगातार चलते रहते हैं और इनसे क्या होता है, हम बार-बार रीबॉर्न होते रहते हैं और साइकिल में ही फंसे रहते हैं।
वहीं अगर हम बात करें भक्ति की, तो जो भक्ति है यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हम दो लोगों को क्या करते हैं, मान लेते हैं, that is one is knower और सेकंड नोन। तो जब हम दो लोगों को मान लेते हैं तो ये तो क्या हो गया, ये तो हमने दो की सत्ता मान ली। सो जब हमने दो की सत्ता में बिलीव कर लिया तो फिर क्या हुआ, ये तो अपने आप में शंकर के अकॉर्डिंग, अद्वैत के अकॉर्डिंग अज्ञान हो गया, इग्नोरेंस हो गया, अविद्या हो गई। सो इस तरह से भक्ति और कर्म दोनों को ही ये क्या कर देते हैं, डिनाई कर देते हैं। और ये मीन्स ऑफ लिबरेशन या मोक्ष का साधन किसको मानते हैं, सिर्फ और सिर्फ नॉलेज को मानते हैं। अब ये नॉलेज क्या है ये भी अभी हम लेने वाले हैं। I mean to से मैं आपको मोक्ष जो है उसका मार्ग जो है, रास्ता जो है बताने वाला हूं। सो इस सेशन को बहुत ही ध्यान से सुनिए। अब यहाँ पर नॉलेज जो है, अब आप कहेंगे सर नॉलेज ही इंपॉर्टेंट है, मतलब भक्ति और कर्म का कोई सेंस नहीं है। सो डेफिनेटली not. भक्ति और कर्म का भी क्या है, इसमें एक क्या है, रोल है। अब वो रोल क्या है, so try to understand karma. Karma किस लिए जरूरी है, ताकि हम अपना जो इम्प्योर कॉन्शियसनेस है उसको एटलीस्ट क्या कर पाए, प्योर कर पाए। हम जो है अपने अंदर जो है अच्छे थॉट्स जो है प्रोड्यूस कर पाए और अपने आप को एक पॉजिटिव वे में क्या करा पाए, मूव करा पाए। उसी तरह से जो भक्ति है या मेडिटेशन है ये किस लिए ज़रूरी है, कंसंट्रेशन के लिए ज़रूरी है। अगर हमको ये बिलीव करना है कि ब्रह्म अलोन रियल है तो पहले हमें क्या करना होगा, ब्रह्म में लीन होना होगा, अपने आप को ब्रह्म में क्या करना होगा, कंसंट्रेट करना होगा। इसके लिए क्या नेसेसरी है, भक्ति जो है नेसेसरी है। तो इस तरह से अद्वैत कहते हैं कि जो ज्ञान योग है ये क्या है, ये अल्टीमेट मीन्स है फॉर अचीविंग मोक्षा। और जो अदर योगाज है, भक्ति योग, कर्म योग, ये सब क्या है, सेकेंडरी मीन्स है जो क्या करते हैं, मोक्ष के अटेनमेंट में एक इंपॉर्टेंट रोल जो है प्ले करते हैं। इस तरह से Shankaracharya जो है सजेस्ट करते हैं four fold qualification. Try to read very carefully. साधन चतुष्टय किसके लिए, फॉर अटेनमेंट ऑफ मोक्षा। ये साधन चतुष्टय आपको पता होना चाहिए। साधन चतुष्टय में चार पॉइंट आते हैं, that is विवेक, वैराग्य, षट संपत्ति और मुमुक्षुत्व। अब इनको हम एक एक करके समझते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल विवेक। विवेक मतलब discrimination between eternal and ephemeral. मतलब आपको जो है सबसे पहले ये समझना होगा कि ब्रह्म अलोन क्या है, रियल है, और वर्ल्ड क्या है, अनरियल है। ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या।
जो ब्रह्म आप जो हो वो इम्प्योर कॉन्शियसनेस नहीं हो, आप क्या हो, प्योर कॉन्शियसनेस हो। आप नॉट सेल्फ नहीं हो, आप सेल्फ हो। आप इस शरीर में बंधे हुए नहीं हो, ठीक है। जब आप ये बातें समझ जाओगे सो आप कौन सा पाथ अचीव कर लोगे, आप जो साधन चतुष्ट है उसमें जो पहला वाला मार्ग है उसको कंप्लीट कर लोगे। फिर इसके बाद सेकंड आता है वैराग्य। वैराग्य मतलब डिस्पेशन टुवर्ड्स वर्ल्डली बेनिफिट्स। मतलब कि सपोज जैसे हम अपनी बात करें, सो what happens, हमारे अंदर क्या होती है, डिजायर होती है। डिजायर कि हम एक BMW car बाय करें, या फिर एक आईफोन जो है वो बाय करें, या फिर डिलीशियस फूड या एक्सपेंसिव क्लोथ जो है वो परचेस करें। तो ये जो हमारे अंदर पैशन है इसके प्रति हमें क्या लाना होगा, डिस्पैशन लाना होगा। वर्ल्डली बेनिफिट्स को हमें क्या करना होगा, छोड़ना होगा। Even not all, not the benefits of this world only, even अगर हमारे अंदर ये फीलिंग है कि हम अच्छे कर्म कर रहे हैं because we want to go to heaven, तो ये भी क्या है, ये भी वैराग्य के से अलग है। तो हमें क्या करना होगा, हर तरह के बेनिफिट्स को क्या करना होगा, छोड़ना होगा, क्योंकि इनका क्या नहीं है, कोई सेंस नहीं है। फिर इसके बाद यहाँ पर साधन चतुष्ट का तीसरा बिंदु होता है षट संपत्ति, सिक्स फोल्ड मेंटल डिसिप्लिन्स। अब क्वेश्चन कितने मार्क्स का आता है उसके अकॉर्डिंग आपको डिसाइड करना है कि षट संपत्ति जो है उसके पॉइंट्स आपको लिखना है कि नहीं। षट संपत्ति ये होते हैं शम, दम, उपरति, तितिक्षा, श्रद्धा, समाधान। अब यहां पर शम क्या है, तो शम है control over mind. Try to understand, दूसरों से जीतना या लड़ना बहुत आसान होता है, but it is very tough to fight with you own. अपने आप से फाइट करना बहुत मुश्किल होता है। सो फर्स्ट पॉइंट है कंट्रोल ओवर माइंड, क्योंकि हमारा ये माइंड ही क्या करता है, हमें अच्छे और बुरे कर्मा के लिए मोटिवेट करता है। फिर इसके बाद सेकंड पॉइंट है दम, जिसमें हमें क्या करना होता है, अपने सेंसेस पे कंट्रोल करना होता है। ट्राई टू अंडरस्टैंड, हम जब अपने माइंड पे कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं तब हमें कौन बहुत ज़्यादा डेविएट करता है, तो वो हमारे सेंसेस होते हैं। लाइक like हमारी ये जो टंग है ये क्या करती है, हमें मोटिवेट करती है मीठा खाने के लिए, नमकीन खाने के लिए वगैरह वगैरह। या फिर जो हमारी आईज है ये कई बार हमें मोटिवेट करती हैं कुछ गलत देखने के लिए। फॉर एग्जाम्पल जैसे आज प्रैक्टिकली हम जानते हैं, इसका एक एग्जाम्पल हो जाएगा ईव टीजिंग। तो इन फाइव सेंसेस को हमें क्या करना है, कंट्रोल करना है। इसके बाद थर्ड आता है उपरति, यानी टू फॉलो धर्मा। जब हम अपने माइंड और अपने सेंसेस पर कंट्रोल करने का ट्राई करते हैं सो उस समय क्या होता है, हम भटक सकते हैं। तो उसके लिए थर्ड पॉइंट आता है फॉलो धर्मा, क्योंकि जो हमारा धर्म होता है वो क्या करता है, जो हमारे शास्त्र रहते हैं ये हमें हमारी ड्यूटीज बताते हैं कि एज अ ह्यूमन बीइंग हमें को क्या-क्या एक्टिविटीज करना चाहिए और क्या-क्या प्रैक्टिसेस नहीं करना चाहिए। फिर इसमें नेक्स्ट पॉइंट आता है तितिक्षा।
तितिक्षा का मतलब हमें न्यूट्रल रहना होगा, चाहे सर्कमस्टांसेस फेवरेबल हो या फिर अनफेवरेबल हो। What I am trying to say, जैसे आप जैनों को देखिए, जैनों में क्या होता है, they do not wear clothes. What is the reason? Because वो ये कहते हैं कि हमारा जो सराउंडिंग है वो चाहे कैसा भी हो, चाहे उसमें सीवियर कोल्ड हो या फिर बहुत ज़्यादा हॉट क्लाइमेट हो, चाहे कंडीशन फेवरेबल हो या अनफेवरेबल हो, ये वो कंडीशन है जो हमें ब्रह्म ने दी है, तो हमें इसको क्या करना होगा, एक्सेप्ट करना होगा, इससे फाइट करने का कोई सेंस नहीं है। तो ये क्या है, तितिक्षा है। मतलब आप अपने यहाँ का कूलर बंद कर दीजिए, एसी बंद कर दीजिए, और अगर विंटर है तो अपना हीटर भी क्या कर दीजिए, बंद कर दीजिए, आपको अगर मोक्ष चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है श्रद्धा। अब ट्राई टू अंडरस्टैंड, जब हम मोक्ष अटेन करना चाहते हैं तो उसका जो पाथ है वो हमें कौन दिखाता है? वो हमें हमारे गुरु दिखाते हैं, गॉड दिखाते हैं और हमारे शास्त्र दिखाते हैं। या फिर हमारे अंदर क्या है, हमारे अंदर जो है हर सवाल का जवाब जो है छुपा हुआ है। बस हमें क्या करना होगा, अपने ऊपर जो है फेथ करना होगा, that is श्रद्धा। और इसके बाद षट संपत्ति का आखिरी पॉइंट है समाधान। हमें क्या करना होगा, stay focused on the practice. हम जो ये प्रोसेस कर रहे हैं जिसमें अपनी कॉन्शियसनेस को क्या कर रहे हैं, अपने चित्त को क्या कर रहे हैं, एकाग्र कर रहे हैं, या हम अपनी कॉन्शियसनेस को क्या कर रहे हैं, ब्रह्म में ले जा रहे हैं। तो इस प्रैक्टिस पे हमें क्या रहना होगा, फोकस्ड रहना होगा। यही क्या है, षट संपत्ति का लास्ट पॉइंट है, that is समाधान। और फिर इसके बाद साधन चतुष्ट का आखिरी पॉइंट आता है, that is मुमुक्षुत्व। अब ये मुमुक्षुत्व क्या है, सो ट्राई टू अंडरस्टैंड, हम अपनी लाइफ में वही चीजें अचीव करते हैं जो हम एक्चुअली अचीव करना चाहते हैं, जिसके लिए हम एक्चुअली में वर्क करते हैं। जिस चीज के हमारे अंदर इंटेंस डिजायर होती है वही हम क्या करते हैं, अचीव करते हैं। बट होता क्या है, इस वर्ल्ड में जब हम रहते हैं तो हम क्या होते हैं, ये जो वर्ल्डली बेनिफिट्स होते हैं इनमें ही फंसे रहते हैं। हम अपने पूरे लाइफ टाइम जो है मनी या फिर अन्य जो वर्ल्डली बेनिफिट्स है उनके पीछे ही रन करते रहते हैं, जिसके कारण जो मोक्ष का थॉट है वो हमारे माइंड में जनरेट ही नहीं होता है। और जब आपके माइंड में मोक्ष का थॉट ही नहीं होगा, जब आपके अंदर इंटेंस डिजायर ही नहीं होगी, तो आपको मोक्ष जो है कैसे मिल सकता है। तो अब मुझे लगता है ये चारों पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। बट इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि अगर आपने विवेक, वैराग्य और फर्म डिटर्मिनेशन ऑफ लिबरेशन जो है वो आपके अंदर आ गया, तो जो अदर क्वालिटीज है, षट संपत्ति है, ये क्या होती है, धीरे धीरे जो है डेवलप जो है हो जाती है। और जैसा कि मैंने कहा रेगुलर प्रेयर या सरेंडर करते हैं आप गॉड को, तो ये भी क्या करता है, काफी ज्यादा हेल्प करता है।
तो इस तरह से अगर आप सेल्फ के लिए क्या करते हैं, हर चीज को छोड़ने को तैयार है, तो ये अपने आप में क्या है, एक एसेट है। और जो अद्वैत है जिसको हमने इतना पूरा डिटेल में समझा है, ये किसके लिए है? ये प्यूरिफाइड माइंड्स के लिए और सटल इंटेलेक्ट्स के लिए है। सो I guess Shankaracharya का जो विचार है, जो Shankaracharya की फिलॉसफी है, वो आपको एक काफ़ी अच्छे एक्सटेंट तक क्लियर हो गई होगी और एग्जाम में आने वाले आप इससे क्वेश्चंस को काफ़ी इजीली आंसर कर पाएंगे। अब जैसा कि हम क्वेश्चंस की बात करें, सो इससे जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं वो यहाँ स्लाइड्स में दिए गए हैं। ये क्वेश्चंस जो है इनके आंसर्स जो है आपको प्रिपेयर करना है और होमवर्क के तौर पे बाद में आप हमें जो है दिखा सकते हैं। ये वेरी शॉर्ट आंसर है, फिर इसके बाद ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस है और फिर इसके बाद ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस है। ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस है जिनके आंसर्स जो है आपको हमारे नोट्स में जो है मिल जाएंगे। सो I guess आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। Thanks for watching.